Hello everyone, welcome to science and fun. यार पाँच मिनट लेट हो गया, सॉरी सॉरी सो मच। तो आज हमने क्या करनी है, हमने दो पोम्स को कवर अप करना है, that is dust of snow and fire and ice. ठीक है, तो हाँ जी, बायो की क्लास की वजह से लेट हो गए। हाँ वही बेटा वही, जल्दी जल्दी आइए एवरीवन, जल्दी जल्दी आ जाओ। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं डस्ट ऑफ स्नो और फायर, फायर एंड आइस। और ये बहुत ही छोटी सी पोम्स हैं दोनों, तो दोनों के एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी कर लेंगे और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर को भी रिवाइज कर लेंगे। ओके, तो डस्ट ऑफ स्नो चलिए पढ़ते हैं सबसे पहले। अब डस्ट ऑफ स्नो एक बहुत ही छोटी सी पोम है और ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी है और एक्चुअली इसमें इतना कुछ है नहीं, इसमें सिर्फ फोर लाइंस है और फोर लाइन पर पूरी जो पोम है वो कवर अप हो जाती है। ठीक है, The dust, the way a crow shook down on me the dust of snow from the, from a hemlock tree. What do you mean by this? देखिए रॉबर्ट फ्रॉस्ट यहाँ पर कहते हैं the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. It means कि यहाँ पर क्या है कि जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं वो एक हेमलॉक ट्री के नीचे से निकल रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर क्या है, एक ट्री है, ओके, जहरीला ट्री बोल सकते हो आप बिकॉज अब वो पौधे से बड़ा हो गया। ठीक है, एक क्या है यहाँ पर, एक ट्री है, फाइन। और जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं वो इस ट्री के नीचे से निकल रहे हैं और उनका जो मूड है वो बहुत ज्यादा खराब है। तो वो कहते हैं the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. Dust of snow का मतलब क्या है, स्नो पार्टिकल्स को here refer किया जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आपको क्रो दिख रहा है, क्रो दिख रहा है और साथ में बर्फ की बौछार गिरी हुई है। तो यहाँ पर ये बोल रखा है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट नीचे से निकल रहे थे और जो क्रो है उसने क्या करा, ट्रैम्बल किया या यहाँ पर हम बोल सकते हैं धक्का मारा, और क्या हुआ कि जो स्नो पार्टिकल्स थे वो रॉबर्ट फ्रॉस्ट के ऊपर आकर गिर गए। He has given my heart a change of mood and saved some part of a day I rued. अब यहाँ पर वो कहते हैं कि क्या हुआ, has given my heart. अब जिस तरीके से मैम ट्री के नीचे से निकल रहा था या वहां बैठे थे, निकल रहे थे, ठीक है, निकल रहे थे। The way a crow shook down on me from the dust of tree from a hemlock tree. अब अल्टीमेटली यहाँ पर यही बोला जाता है कि जो रॉबर्ट रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं वो निकल रहे थे और वो बहुत ज़्यादा उनका मूड खराब था और एक्चुअली क्या हुआ, जो एक क्रो, क्रो था वो उसने शेक किया ट्री को और जो स्नो पार्टिकल्स थे वो उनके सर पर आकर गिर गए।
जिसकी वजह से क्या हुआ, has given my heart a change of mood. Has given my heart a change of mood मतलब मेरे दिल में जो बेचैनी थी, जो एंजाइटी थी, वो चेंज हो गई और जो मेरा मूड था वो भी बदल गया। And save some part of a day I rued, और जितना दिन का भाग बचा था, the part which was left it was beautiful now, ठीक है। और जो क्रो ने क्या किया, जो हम ये कह सकते हैं जो दिन खराब हो सकता था उसे उसने बचा लिया। तो ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहते हैं। एनी डाउट टिल हियर? बहुत ही छोटी सी पोम है, हार्डली पाँच मिनट में ये पोम जो होती है वो कंप्लीट हो जाती है। Has given my heart a change of mood and save some part of a day I rued, तो ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहते हैं। किसी को कोई प्रॉब्लम है? फटाफट से आंसर दीजिए, ठीक है, सबको क्लियर हो गया, नो डाउट। चलिए इसके फटाफट से क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। एनसीईआरटी करेंगे, फिर थोड़े से एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर करेंगे, फिर हम फायर एंड आइस पोम पर चलेंगे। ओके जी, देखिए what is dust of snow? Dust of snow आखिर है क्या? What does the poet say has change his mood? How has the poet change mood change? अब यहाँ पर क्वेश्चन को देखो क्या बोला गया है, what is a dust of snow, मतलब यहाँ बोल रखा है कि डस्ट ऑफ स्नो क्या है। What does the poet say, poet क्या कहते हैं, हैज चेंज हिज मूड, कि what does the poet say has change his mood, और साथ ही साथ how has the poet mood change, और पोएट का जो मूड था वो कैसे बदल गया। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। A dust of snow, dust of snow का मतलब है tiny particles. Dust of snow क्या है? एक छोटे कण, ठीक है, of snow to put together, जो इकट्ठे करे गए हैं। ठीक है, the falling of the dust of snow, जो falling of dust of snow है ऑन द पोएट, पोएट पर चेंज हिज मूड, जिसकी वजह से जो मूड है वो चेंज हो गया। फर्स्ट ही फेल्ट सैड, पहले उन्हें मैं, अ, बहुत ज़्यादा सैड फील कर रहे थे, but the falling of the dust of snow change his mood, लेकिन जैसे ही बर्फ गिरी तो उनका जो मूड था वो चेंज हो गया। It change it towards the beauty of nature, वो नेचर के और चेंज हो गया, और इन अ डिफरेंट वे, मतलब उनका जो इन शॉर्ट मूड था वो डाइवर्ट हो गया था। क्या हो गया था? मूड डाइवर्ट हो गया था। क्वेश्चन नंबर टू को देख लीजिए, how does Frost present nature in this poem? तो जो फ्रॉस्ट है उसने नेचर को कैसे बताया है? The following question may help you to think and answer. So these are the hints, और आपसे देखिए मेन क्वेश्चन क्या है, ये वाला है, how does the frost present nature in the poem. अब देखिए ये आएगा आपका थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, थ्री टू फोर मार्क्स का, ठीक है। और ये वाले जो क्वेश्चन है ये टू मार्क्स की वेटेज को लेकर चलेंगे, ठीक है। अगर ये सेपरेट बना तो टू टू मार्क्स के बनेंगे, अदरवाइज फोर मार्क्स का जो बनेगा उसमें आपको पूरे आंसर इसी के लिखने हैं। ओके, भागीरथ, माधव, तो पहला क्वेश्चन क्या आ रहा है, What are the birds that are usually named in poems? तो कौन सी जो बर्ड्स हैं वो नॉर्मली बोली जाती हैं। Do you think a crow often mentioned in the poem? What images come to your mind when you think of a crow? तो क्या आपको लगता है कि जो क्रो है वो कभी पोम में बोला जाता है? नहीं बोला जाता है ना। और कौन-कौन सी बर्ड्स एक्चुअली बोली जाती हैं, और अगर आप क्रो की इमेज करते हो तो उसे कैसा दिखाया जाता है? तो बर्ड्स विद ग्रेट क्वालिटीज अगर हम कहें वो जनरली नेम्ड होती हैं पोम में। Some of such popular birds are cuckoo, peacock, parrot etcetera. तो ये बर्ड्स को जनरली बोला जाता है। अ क्रो बहुत ही रेयरली मेंशन किया जाता है पोम्स में। हाउएवर जो क्रो है वो मेंशन किया गया है वेयर there are problem और सीरियस थीम्स, और क्रो को वहाँ मेंशन किया जाता है जहाँ पर प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, जहाँ पर कोई सीरियस थीम्स हैं। When I think of a crow, जब मैं क्रो के बारे में सोचता हूँ, I make images of sadness, मैं सैडनेस की इमेज को रेफर करता हूँ। After reading the poem dust of snow, मतलब डस्ट ऑफ स्नो को पढ़ने के बाद अगर मैं ये कहूँ कि कौन सी इमेज जो है वो क्रो करता है, तो आप बोलोगे इमेज ऑफ सैडनेस, ठीक है, इमेज ऑफ सैडनेस, या हम ये कह सकते हैं image of sorrow, you can say problems, ठीक है, या सॉरोज, आप ये सारी चीजें बोल सकते हैं। मैम पेपर में थ्री और सिक्स मार्क्स वाले ही क्वेश्चन आएँगे। हाँ, तो मैं ये कह रही हूँ ना, थ्री मार्क्स का ये बन सकता है। अब ये जो क्वेश्चन है, अगर ये थ्री मार्क्स में तो पहली बात तो आने में नहीं आएगा, ठीक है, सिक्स मार्क्स में भी नहीं बनता है ये क्वेश्चन। अगर ये सेपरेट थ्री मार्क्स का हो सकता है, ये सिक्स मार्क्स का भी क्वेश्चन बन सकता है, लेकिन ये थ्री मार्क्स की वेटेज के लिए हिसाब से मुझे नहीं लगता ये क्वेश्चन आएगा, तो ये टू मार्क्स की वेटेज ही लेकर चलेगा। For example I am saying you, ठीक है, ये दो मार्क्स का ही वेटेज लेकर चलेगा। तो अगर मैं टू मार्क्स का कह रही हूँ, it means कि CBSE वाला इसको थ्री मार्क्स में पूछ सकता है, और लेकिन ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ये कह रही हूँ मैं, ठीक है, ओके। और डोंट गो, एक्चुअली जो ब्लूप्रिंट दिया जाता है ना english के लिए, वो हंड्रेड परसेंट रिलायबल नहीं होता। एग्जाम में आप देखोगे टू मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। आगे क्वेश्चन नंबर टू को देखो क्या है।
हाँ, again what is a hemlock tree? Hemlock tree क्या है? Why does the poet write about a more beautiful tree such as maple or a oak or a pine tree? तो यहाँ पर हेमलॉक ट्री क्या रेफर कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये 3 मार्क्स में आराम से पूछा जाएगा भागीरथ, ठीक है। तो ये क्या है, अगेन हेमलॉक ट्री क्या है, why does the poet write about more beautiful trees, why doesn't, मतलब कि क्यों जो पोएट है उसने अच्छे सुंदर ट्रीज के बारे में क्यों नहीं लिखा है, जैसे कि ओक हो गया, मैपल हो गया, पाइन ट्री हो गया, है ना। तो जो पोएट है उसने हेमलॉक ट्री के बारे में लिखा है जो एक पॉइजनस ट्री होता है, ठीक है। He has not written about more beautiful tree जैसे कि हो गया मैपल, ओक या पाइन ट्री, क्योंकि because these trees symbolise, ये ट्रीज जो होते हैं सिंबलाइज करते हैं ब्यूटी को और साथ ही साथ हैप्पीनेस को, और साथ ही साथ जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट है वो चाहते हैं कि वो रिप्रेजेंट करे फीलिंग को जो है सैडनेस की, रिग्रेट की, और इसलिए उन्होंने हेमलॉक ट्री को यूज किया है, ठीक है। तो यही चीज यहाँ पर है। थर्ड क्वेश्चन आ जाता है व्हाट, अब देखो आपने कहा था 3 या 6 मार्क्स का आएगा, अब देखो अगर इसमें 3 पार्ट्स पूछे गए हैं क्वेश्चन में तो ये जो 3 पार्ट्स है ना ये 2 2 मार्क्स का बन जाएगा, ठीक है बेटा, और ये जो मेन है ये 6 मार्क्स का बन जाएगा। तो ये देखो आपके एग्जाम वालों ने बोला या तो 3 मार्क्स का आएगा या तो 6 मार्क्स का आएगा। अब 6 मार्क्स में भी आप वो 2 2 मार्क्स के 3 पार्ट्स पूछ सकते हैं, ठीक है। इसमें ये क्या कर सकते हैं, 1 मार्क का क्वेश्चन पूछ सकते हैं, 2 मार्क्स का क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हाँ या ना, हो सकता है ना। तो वही चीज बोली है। तो what do the crow and hemlock, अब क्या जो क्रो और जो हेमलॉक है वो रिप्रेजेंट करता है जॉय या सॉरो को। What does the dust of snow that a crow shakes off a hemlock tree stand for, ये किसे स्टैंड करता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्रो और हेमलॉक ट्री रिप्रेजेंट करते हैं सॉरो को और हार्मफुल थिंग को जो होना है, ठीक है। जो डस्ट ऑफ स्नो है वो स्टैंड करता है नेचुरल हैप्पीनेस को या समथिंग वेरी हैप्पी, ठीक है। तो it means इसका मतलब है जो सैड डे है वो चेंज हो जाएगा, it is going to change into something joyful for the poet, ये चेंज हो जाएगा कुछ समथिंग जॉयफुल, कोई अच्छा फॉर द पोएट, पोएट के लिए, ठीक है। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखिए, question number 3, have there been times when you felt depressed और होपलेस। ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है और ये जनरली नहीं आएगा, और अगर आता है तो आप अपने हिसाब से इस आंसर को लिख सकते हैं। तो ये होमवर्क हो गया कि आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने दे रखा है और इसकी स्लाइड्स आपको मिल जाएँगी, don't worry about the same, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं कह रही हूँ। Question number 1, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree अब इसमें है कि सब, ये देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है पोम के हिसाब से, ऐसे क्वेश्चंस 101% होते हैं कि ये आएँगे, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यही मैं ये कहूँ कि पोम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब इन्हें हम कह देते हैं comprehension question. Okay, name the poem and the poet, आपको पोम और पोएट के बारे में बताना है। तो आप कहोगे ये लाइन जो है ये डस्ट ऑफ स्नो पोम में से ली गई है और इसे रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने कंपोज किया है, और you can say these lines have has been taken from the poem the dust of snow and the poet name is Robert Frost. तो you can write the same. Okay, where uh, where was the crow? Crow कहाँ था? He was sitting on the hemlock tree. आप बोलोगे the crow was on hemlock tree. फिर आ जाता है what did the crow do? Crow क्या कर रहा है? क्रो ने shook the tree in such a way जो डस्ट ऑफ स्नो है फेल ऑन द पोएट। उसके बाद फोर्थ आ जाता है what does the hemlock tree represent? Hemlock tree किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? तो हेमलॉक एक पॉइजनस ट्री होता है जिसे नहीं कंसीडर किया जाता एक फेवरेबल, मतलब कि उसे हेमलॉक ट्री पॉइजनस ट्री है तो उसे एक हैप्पीनेस नहीं बल्कि एक प्रॉब्लमेटिक, एक हेक्टिक सिचुएशंस में देखा जाता है, ठीक है। तो ये रिप्रेजेंट करता है क्या? ये रिप्रेजेंट करता है सॉरो को, ठीक है। क्या करता है? सॉरो को। क्लियर हो गया? चले आगे चले, चलिए। Question number 2, has given my heart a change of mood and saved some part of the day I rued. अब इसका मतलब क्या है, ध्यान से देखिए। Who is I in these line? I कौन है इन लाइंस में? आई है पोएट हिमसेल्फ, ठीक है। सेकंड आ जाता है what change the mood of the poet? Poet का मूड कौन, क्या चेंज, व्हाट चेंज, ऐसा क्या होता है कि जो पोएट का मूड है वो चेंज हो जाता है? तो आप बोलोगे जो पोएट का मूड है वो चेंज हो जाता है जब dust of snow hemlock tree से उस पर गिरती है क्रो के द्वारा, ठीक है। एक बार राइटिंग सेक्शन भी करा देना प्लीज, या राइटिंग सेक्शन माधव आ, मैं जल्दी ही करा दूँगी। कल भी क्लास है आपकी यूट्यूब पर, राइट, जिसमें मैं फ्लैमिंग सॉरी फर्स्ट फ्लाइट बुक का आ, मतलब पोइट्री सेक्शन के एमसीक्यूज लाऊँगी, क्योंकि लास्ट टाइम हमारे बीच में रह गए थे, है ना, क्लास एंड करनी पड़ी थी। तो एक सेपरेट वीडियो लेकर आ रही है एमसीक्यू की जो पोम पर बेस्ड है, फिर उसके अगले वाली मैं राइटिंग सेक्शन ले आऊँगी, ठीक है। Don't worry about the same. Okay okay. What did the poet decide? Poet ने क्या डिसाइड किया था, ठीक है। What did the poet decide? Poet ने क्या डिसाइड किया था ये आपको देखना है। चलो तो पोएट ने डिसाइड किया था कि वो सेव करे rest of the day so that there is no harm for him. अगला है what was the mood of the poet before and after the incident. Poet का मूड जो था वो, अ, चेंज हो गया था डिप्रेसिव मूड से, अब उनका जो इंसिडेंट हुआ उनके साथ तो वो एक इंजॉयबल मूड में चेंज हो गया था। ठीक है, एक्स्ट्रा क्वेश्चन में देखिए अब ये 3 मार्क्स की वेटेज ले सकता है, 2 टू 3 मार्क्स की वेटेज ले सकता है। अगर 2 मार्क्स का है तो कम, थोड़ा सा कम कर लीजिए, अ, वर्ड लिमिट। ठीक है, 3 मार्क्स की है तो वर्ड लिमिट को बढ़ा दीजिए, थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर दीजिए, बट मेन चीज़ यही निकलेगी। ओके, तो क्वेश्चन ये आ जाता है how did the crow change the poet's mood. अब ध्यान से सुन लो, बस स्लाइड्स मिल जाएँगे, लिखने की जरूरत है नहीं। How did the crow change the poet mood. तो जो पोएट था वो जा रहा था somewhere in a snowy morning, तो ही वो बहुत ज्यादा अपसेट हो गया था। ऑल द ट्रीज जो थे वो कवर्ड विद स्नो डस्ट, और जो क्रो था वो बैठा हुआ था हेमलॉक ट्री पर, जिसने एक ट्री को हिलाया और क्या हुआ, जो डस्ट ऑफ स्नो थी वो पोएट पर गिर गई और इसकी वजह से जो पोएट का मूड था वो चेंज हो गया और वो हैप्पी हो गया और साथ ही साथ रिलैक्स्ड हो गया। क्वेश्चन नंबर 2 को देखो, what was the reaction of the poet when the dust of snow fell on him. Reaction क्या था पोएट का जब डस्ट ऑफ स्नो उस पर गिरा था। ठीक है, ओके, हाँ, तो नॉर्मली हम ये कह सकते हैं जो पीपल होते हैं ये सोचते हैं जो क्रो है और साथ ही साथ हेमलॉक ट्री है वो एक ऑस्पिशियस ट्री होता है। ठीक है, लेकिन जो डस्ट ऑफ स्नो है जो हेमलॉक ट्री से गिरा, ठीक है, पोएट उसे एक अनदर वे में ले गया, तो जिसकी वजह से जो वो डिप्रेस्ड और सॉरोफुल था, लेकिन जैसी मूवमेंट जब क्रो ने करी तो हेमलॉक ट्री और डस्ट ऑफ स्नो की वजह से वो बहुत ज़्यादा रिलीव्ड हो गया, वो अनबर्डनड हो गया और वो हैप्पी हो गया था। तो ये चीज़ आप बोलोगे। अगला क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर 3। ठीक है, अब how does the poet react to the crow and hemlock tree. तो पोएट ने कैसे रिएक्ट किया था, ठीक है, क्रो को और हेमलॉक ट्री को। तो क्रो और एक हेमलॉक ट्री जो होते हैं उसे माना जाता है कि वो एक इनऑस्पिशियस है। मैंने यहाँ पर भी ऑस्पिशियस लिख दिया होगा, ठीक है, इनऑस्पिशियस लिख लो, ठीक है, okay. In the West, they are generally taken is on a bad omen, but the poet didn't take them in, in the negative way. तो इसकी वजह से उनका जो दिन था वो बच गया और outlook change to the positive one. Fourth आ जाता है what made the poet change mood. अब देखो, अ क्रो और a hemlock tree shook down the dust of snow on the poet. ठीक है, जो फॉलिंग डस्ट ऑफ स्नो है पोएट पे हैज चेंज हिज मूड, इसकी वजह से उनका जो मूड था वो चेंज हो गया था। फिफ्थ क्वेश्चन आ जाता है, अगर कोई डाउट हो ना तभी रोकना, अदरवाइज आप आराम से सुन लीजिए और आपको आराम से सब कुछ आ जाएगा।
Why does the poet feel that he has saved some part of the day? Poet को ऐसा क्यों लगता है? ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है थ्री मार्क्स में। ओके, तो यहाँ पर यही है, crow shook down the dust of snow on the poet, ठीक है, बट लेकिन जो क्रो और हेमलॉक ट्री है उसे माना जाता है कि वो क्या है, एक इनऑस्पिशियस है। जो falling of dust of snow from a hemlock tree is एक बैड सिंबल करता है, ठीक है, सिंबल बेटा सिंबल, भागीरथ, सिंबल सिंबल मतलब मान्यता, जैसे हम कहेंगे एक, एक बुरी मान्यता। ओके, बाकी किसी और को कोई डाउट है? एनी डाउट एनीवन? चलिए चलिए, उसके बाद but the poet took it in the positive way और उसने अपने आप को रिलीव्ड माना, ठीक है, और साथ ही साथ हम ये कह सकते हैं now he could use the entire day in the fruitful way. अब हमारी अगली पोम आ जाती है that is fire and ice, ठीक है, क्या है फायर एंड आइस? किसी को डस्ट ऑफ स्नो पोम में कोई दिक्कत है? एनीवन? किसी को कोई प्रॉब्लम, परेशानी? दोनों ही बहुत छोटी पोम है, that is why I took them in the one lecture. Anyone, any doubt? Okay, now let us study Fire and Ice, that is written by Robert Frost only. And here, यहाँ पर क्या बोला जा रहा है ध्यान से सुनना। अब जो पोएट है उनसे पूछा जा रहा है कि वर्ल्ड जो है, दुनिया जो है वो कैसे फिनिश हो जाएगी, ठीक है। तो कोई कहता है कि दुनिया जो है वो आग से खत्म हो जाएगी और कोई कहता है बर्फ से खत्म हो जाएगी। मतलब कि को आग को यहाँ पर नफरत बोला गया है या आइस को यहाँ पर नफरत बोला गया है। आइए जान लेते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पर भी दो ही पोम हैं, ठीक है, यहाँ पे भी दो ही स्टैंजा हैं। Some say the world will end in fire, some say in ice. From what I have tasted of desire, I hold with those who favor fire. ठीक है, अब पहला स्टैंजा में फायर एंड आइस में पोएट कहते हैं some say the world will end in fire, कुछ कहते हैं कि जो दुनिया है वो फायर से खत्म होएगी, मतलब कि आग से समाप्त हो जाएगी। कुछ कहते हैं कि जो दुनिया है वो बर्फ से खत्म हो जाएगी। यहाँ पर जो फायर है उसे डिजायर से, आप, आपकी इच्छाओं से कंपेयर कर रहा है, और जो आइस है उसे नफरत, हेट्रेड से कंपेयर कर रहा है।
ठीक है, तो वो कहते हैं from what I have tasted of desire, मतलब कि टेस्टेड ऑफ डिजायर मतलब डिजायर क्या होती है, आपकी इच्छा, ठीक है, desire, a strong feeling of wanting to have something और विशिंग और फॉर समथिंग टू हैपन। तो वो कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि जो दुनिया है वो फायर से ख़त्म होगी, कुछ कहते हैं वो आइस से ख़त्म होगी। From what I have tasted of desire, जो मैंने टेस्ट करा डिजायर से, मतलब जितना मैं जानता हूँ लोगों की इच्छाओं को, I hold with those who favour fire, तो मैं उन लोगों का साथ देता हूँ जो बोलते हैं कि वो दुनिया जो है वो फायर से ख़त्म होगी, मतलब लोगों की इच्छाओं से ख़त्म होगी, ठीक है, इच्छाओं से ख़त्म होगी, मतलब स्ट्रॉन्ग डिजायर मीन हम ये कहते हैं ना, उससे ख़त्म होगी। But if, if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. अब वो यहाँ पर कहते हैं कि हाँ, अगर दुनिया को दो बारी फिनिश होना हो, दो बारी खत्म होना हो, तो मुझे पता है, I know enough of hate ice, मतलब कि क्या है, I know लोगों की नफरत, तो लोगों की नफरत भी बहुत काफी है, ठीक है, एक दूसरे को डिस्ट्रॉय करने के लिए, तो it will be also sufficient. अब यहाँ पर अगर हम साइंटिफिक वे बोलें तो कुछ लोग कहते हैं कि फायर से ख़त्म होगी, फायर से मीन्स जो टेम्परेचर है अर्थ का वो इंक्रीज हो जाएगा और अनबियरेबल हो जाएगा due to the high sun rays, ठीक है। लेकिन अगर हम साइंटिफिकली ये बोले, आइस मतलब कि क्या होगा, टेम्परेचर जो है वो डाउन हो जाएगा, सूरज की रोशनी में उतनी तपत नहीं रहेगी, मतलब शार्पनेस नहीं रहेगी जो डिस्ट्रॉय नहीं कर सके, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो दुनिया है वो सनरेज नहीं मिलेगा तो वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो यहाँ पर वो कहते हैं but if it had to perish twice, लेकिन अगर दो बारी, ठीक है, लेकिन अगर दो बारी जो दुनिया है वो खत्म होनी हो तो मुझे पता है कि लोगों में इतनी नफरत है कि जो दुनिया है ना वो नफरत से भी समाप्त हो जाएगी, मतलब नफरत से भी खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो ये था हमारा क्या पोम, और इसको फटाफट से इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं तो थोड़ी सी क्लैरिटी और आ जाएगी कि भाई क्वेश्चन कैसे पूछे जाएँगे। फाइन, तो पहला क्वेश्चन आता है यहाँ पर, देयर आर मेनी आइडियाज, कि बहुत ज्यादा आइडियाज हैं, ठीक है। क्या बोला गया है, there are many ideas about how the world will end, कि दुनिया कैसे खत्म होगी। Do you think the world will end someday, क्या आपको लगता है कि दुनिया खत्म हो जाएगी? Have you ever thought what would happen if the sun got so hot that it burst और ग्रू कोल्डर एंड कोल्डर? तो वही है कि यहाँ पर अगर क्या हुआ कि जो सन है वो बहुत ज़्यादा हॉट हो गया, मतलब कि डिजायर, ठीक है, और या जो सन है वो बहुत ही ज़्यादा उसकी जो रेज है वो कम शार्प हो गई, इट मीन्स फायर।
तो चलिए आंसर देख लेते हैं बेटा इसका। There are many ideas about how the world will end. I do believe that a world will end someday, as anything that has beginning will have an end. तो जो शुरू हुआ है वो समाप्त तो हो गई, जो शुरू हुआ है वो एंड तो आएगा ही। This stand true for the world also, तो मुझे ऐसा लगता है दुनिया के लिए भी होगा। If the sun got so hot that it burst, the whole of the earth would perish immediately, as not part of the earth can bear a heat of sharpness. तो यहाँ पर क्या है, उन्होंने कहा कि अगर सन बहुत ज़्यादा गर्म हो गया, मतलब कि सन की जो शार्पनेस है वो ज़्यादा इंक्रीज होगी, तो इमिडिएटली जो है ज़रा सा टाइम नहीं लगेगा और दुनिया ख़त्म हो जाएगी। But if the sun grew colder and colder, everything would come to an end, and without sunlight life will end. ठीक है, question 2, for frost what do the fire and ice stand for. कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, ये होमवर्क है आपके लिए, थोड़ा सा इसके हिंदी मीनिंग को जानिएगा, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ। तो जो फायर है वो हमारी लालच, एवरेस, लच, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट और फरे को, अ, ये रेफर करती है। आइज जो होती है cruelty, intolerance, rigidity, insensitivity, coldness, indifference और हेट्रेड को रेफर करती है। ये चीज आपको याद रखनी है। क्वेश्चन 3 आ जाता है, what is the rhyme scheme of the poem, how does it help in the beginning out the contrasting ideas of the poem. अब यहाँ पर बोला गया है कि what is the rhyme scheme. अगर आप राइम स्कीम देखोगे तो ये बिल्कुल हम ये कहेंगे A B A, A B C, B C D, B C B. अब देखो, देखो फायर ए, आइज बी, ठीक है, डिजायर ए, फेवर, फेवर ना फायर से हो रहा है ना आइस से हो रहा है, फेवर फायर, तो ये सी हो गया, ठीक है। ट्वाइस, ट्वाइस आइस, मतलब ये बी हो गया। I know enough of hate, अब अगर आप इसको ऐसे काउंट करेंगे तो इसकी बन जाएगी क्या, हमारी आ जाएगी A B A, A B A, A B C, B C B. The poet has used the rhyming beautifully to bring the contrasting ideas of the poem. Ma'am greed का मतलब डिजायर को रेफर करती है ना? हाँ, ग्रीड मतलब डिजायर, ग्रीड क्या होता है, लालच हो गया ना, तो वो हमारी इच्छा को रेफर करेगी। अब यहाँ पर देखो और क्या करोगे। हम्म। He has used the ideas of the two groups who believe that a word would come to an objectionable end, either is the result of fire or ice.
राइम स्कीम को याद करना पड़ेगा? नहीं, राइम स्कीम को आपको याद नहीं करना है, बस आपको खुद ही काउंट करनी आनी चाहिए। जैसे for example A B A, A B C, B C B, ठीक है। जैसे यहाँ पर बोला गया A B A, A B C, B C B. अब देखो यहाँ पर कैसे हुआ, ए फायर आइस बी हो गया, फिर ए डिजायर हो गया, ठीक है। फेवर फायर फेवर, यहाँ पर सी आएगा वैसे, ठीक है, सी, उसके बाद ट्वाइस बी हो गया, और हेट, और हेट क्या होया, ओके ओके बेटा मैं फेवर से कर रही थी, I am I am really sorry, ठीक है, या ए ही आएगा। कैसे निकाल रही हूँ मैं ही दिखा देती हूँ, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा है। देखो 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 ध्यान से देखो, देखो फायर कैसे हुआ, ए हो गया, राइट। आइस क्या हुआ, बी हो गया। डिजायर क्या हुआ, ए हो गया। फायर और डिजायर, और फायर यहाँ पर लास्ट वर्ड है तो फायर फायर ए हो गया, ठीक है। उसके बाद ये बी हो गया। हेट किसी से मैच नहीं कर रहा है तो ये सी हो गया। आइस किससे कर रहा है, बी हो गया। Is also great, hate great, तो ये सी हो गया। सफाइस ये बी हो गया। तो ऐसे हमारी राइम आ गई A B A B C B, B C B है ना, A B C sorry, A B C C B B C B. Learn करने की जरूरत है नहीं माधव, देखो एक बार कंफ्यूजन होगी, एक बार क्लियर कर लेना, बिकॉज आपको तो पूरा यहाँ पे वर्ड मीनिंग मैंने ब्रैकेट में लिखी थी ना, सो दैट इज यहाँ कंफ्यूजन हो रही थी। अगर क्लियर क्लियर लिखा होगा तो आप दो मिनट में कंप्लीट कर लोगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो पोएट है उसने राइम स्कीम को बहुत ही ब्यूटीफुली यूज करा है आइडियाज को कंट्रास्ट करने के लिए। उन्होंने यूज किया है आइडियाज को of two group who believe that a world would come to an objectionable end इधर as a result of fire, या हमें कहेंगे आइस को। तो साइमल्टेनियसली वो पोर्ट्रे करते हैं दो असेंशियल कंपोनेंट्स को, फीचर्स को, डिस्ट्रक्टिव ह्यूमन इमोशंस को, डिजायर को और हेट्रेड को। तो just like fiery desire and icy hatred can cause the damage of the individual in irreparably, fire and ice can lead to the world to the boundaries of chaos and thus desires. तो इसको हम ये कह सकते हैं एक दस डिजायर्स से भी हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, बाकी तो दो मिनट में आप कर ही लोगे, ठीक है।
आगे तो देखो अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पे वर्ड मीनिंग नहीं लिख रखे ना, दो मिनट में कर दो। Some say that world will end in fire, fire A, ice B, desire A, fire A, ऐसे आपने राइम कर दी, ठीक है। अब इस सेकंड है twice B, hate C, ice B, great hate C, suffice B, तो A B A, A B C, B C B, दो मिनट में निकला। Ma'am without poem stanza given ये राइम स्कीम पूछ सकता है क्या? नहीं पूछेगा, नहीं पूछेंगे, ऐसा क्वेश्चन नहीं बनता है माधव, ठीक है। तो पहले स्टैंजा से पोएट पूछता है what is the poet opinion of the world in these line, poet का क्या ओपिनियन है, ऐसे राइम नहीं पूछेगा बेटा, ये कॉम्प्रिहेंशन में ही पूछेगा, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आएगा ना उसमें पूछेंगे राइम, ठीक है। उसके बाद in the poet opinion the world will end in fire, what is the poet opinion about the world? According to the poet the world will end in fire. What is the contradictory opinion of public? हम कहेंगे contradictory opinion of public is that debate whether the world will end in fire और आइस। ओके, अगला है what, how are ice and fire similar to each other though they have contradictory traits. Traits means होता है क्वालिटी, ठीक है। तो बोथ फायर और आइस का एक सिमिलर सेंस है कि दोनों क्या कर सकती हैं, वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, इवन दो दोनों बिल्कुल ऑपोजिट हैं। क्वेश्चन टू बन जाता है इस पर, what does it refer in the first line, but but if it had to perish twice. It मतलब क्या है, वर्ल्ड मतलब अर्थ, ठीक है। तो यहाँ पर बोलेंगे it refers to the world. What do you mean by perish? Perish मतलब होता है डिस्ट्रॉय करना, करना, तो वो यही चीज लिख रखी है। How, what does ice stand for? Ice किसे स्टैंड करता है? कोल्डनेस को। और what, uh, could the cause of destruction? हम आइस और fire could be the cause of destruction. तो इसके आगे हमारे थोड़े से एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं, इसको भी देख लेते हैं। What are the two different views about the end of the world in the poem Fire and Ice? कौन से दो डिफरेंट व्यूज हैं? तो दो different views of the people regarding the end of the world are fire और ice, that is by desire and hatred. Question two यहाँ पर बोलता है what does the poet think about the end of the world? तो पोएट क्या सोचता है about the end of the world? तो poet think about the end of the world that people think fire is the main cause of destruction, but by the end of the poem he says that both fire and ice are equally destructive, so both have the same power of causing destruction. Third question बोलता है what do fire and ice symbolize in the poem Fire and Ice? तो what do, क्या ये सिंबलाइज कर रहे हैं? तो फायर और आइस सिंबलाइज क्या कर रहे हैं? फायर कॉन्फ्लिक्ट को कर रहा है, इंटॉलरेंस को कर रहा है, इनसेंसिटिविटी को कर रहा है, आइस हेट्रेड को कर रहा है, ठीक है।
Okay, I stand for greed, avarice, lust, rigidity, coldness. यार ग्रीड तो यार फायर को करेगा, ठीक है, हम्म। और लस्ट ये भी। यहाँ पर रिजिडिटी, कोल्डनेस, इंडिफरेंस और हेट्रेड को करेगा, और फायर यहाँ पर स्टैंड कर रहा है ग्रीड को भी, ठीक है। तो ये दो मैं कटवा देती हूँ। Fine. Can fire destroy the world? How can? आप अगर क्वेश्चन आता है कि आप फायर डिस्ट्रॉय कर सकती है वर्ल्ड को, आप कहोगे हाँ। तो क्वेश्चन आगे पूछ सकता है कि कैसे फायर डिस्ट्रॉय कर सकती है। तो फायर सिंबलाइज करती है पैशन को या हेट्रेड को, राइट। तो दैट इज वाई ग्रीड नहीं है यहाँ पर। It lead to the conflict और ultimately result in the destruction of the world. तो फायर यहाँ पर रिप्रेजेंट करती है डिजायर को, that is fervent, consuming, always wanting more, और आइस यहाँ पर रिप्रेजेंट करती है हेट्रेड को, that is hard and cold. Last question आज का आ जाता है, what message does the poet wish to convey through the poem fire and ice? मतलब कौन सा आइडिया हम ये कहें पोएट जो है वो विश कर, करता है कन्वे करने के लिए पोम में फायर या आइस में। What is the central idea of the poem fire and ice? Central idea क्या है? तो पोएट यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है दो पॉसिबिलिटीज को, ठीक है, about the end of the world, it will be either due to the fire and ice, और वो प्रेफर करता है फर्स्ट वन क्योंकि वो उसको लगता है जो वर्ल्ड है वो फायर से खत्म हो जाएगा और ice will not go away, और आइस जो है मतलब हेट्रेड जो है वो कभी भी खत्म नहीं होगी। तो लेकिन जो वर्ल्ड है वो कैसे खत्म हो जाएगा? वर्ल्ड जो है वो खत्म हो जाएगा आइस से, नहीं फायर से, ठीक है। और किसी को कोई प्रॉब्लम है? मतलब कि माधव आप ये पूछ रहे हो फर्वेंट का मतलब क्या है? इसका मतलब होता है कि आप स्ट्रॉन्ग डिजायर, मतलब कि स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स को दिखाते हो किसी चीज को लेकर, you are very strongly believing in that, okay. तो यहाँ पर ये इसे रेफर कर रहे हैं। क्लियर हो गया? एनी डाउट? किसी को कोई प्रॉब्लम है? चलिए जी, thank you so much everyone. तो आज हमारी दो पोम्स कंप्लीट हो जाती हैं, आगे हम और कंप्लीट करेंगे और उसके बाद हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को करेंगे, ठीक है जी। तो चलिए जी, मैं फोर्थ क्वेश्चन में फायर को हेट लिखा हुआ है तो वो गलत है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मैंने अभी करा है। फायर सिंबलाइज पैशन और हेट्रेड।
और डिजायर, ठीक है, फाइन। भागीरथ लिख दिया बेटा, ठीक है, अब ठीक है। फायर सिंबलाइज करता है पैशन को या डिजायर को, फिर उसके बाद वो कॉन्फ्लिक्ट करता है, अल्टीमेटली डिस्ट्रक्शन आ जाती है वर्ल्ड में। तो इस हेट्रेड को ना डिजायर कर लेना, ओके, ये चीज कर लेना। चलिए जी, अब और कोई डाउट है किसी को? कोई डाउट, परेशानी, दिक्कत? भागीरथ के अलावा? यस मैम। और मेरा मेटाफर यार यहाँ पर है नहीं भागीरथ। मेटाफर का मतलब होता है जब इनडायरेक्ट कंपैरिजन करते हो। फॉर एग्जांपल, ये मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि, अ, मेरे पास ग्रीन कलर का एमरल्ड है, ठीक, ठीक है, उसे मैंने कंपेयर कर दिया सी के पानी से, तो इनडायरेक्ट कंपेयर किया ना, तो उसे मेटाफर कहते हैं। जब मेटाफर आएगा तो मैं आपको ज़रूर करा दूंगी, ठीक है, don't worry about it. Okay, अभी चलते हैं।
हेलो एवरीवन, इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे फोक पोम को। फोक पोम में पोएट ने बहुत ही प्यारे तरीके से, बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से फॉग को कंपेयर करा है कैट से। फॉग को कैट से कंपेयर करना हैरानी वाली बात तो है ना, लेकिन कैसे कंपेयर करा है उसके लिए हमें पूरे लेक्चर को देखना ज़रूरी है। तो आइए अब हम पढ़ते हैं फोक पोम को।
यूट्यूब चैनल, मेरा नाम है रुबैना तलवार और आज हम करेंगे एक छोटी सी पोम, वो है फॉग। अब फॉग का मतलब क्या होता है? फॉग का मतलब हमें सिंपल पता ही है, धुंध होती है। अब मैंने तो भाई सर्दी के कपड़े पहन रखे हैं, तो यानी कि हमारे दिल्ली में ठंड तो आ चुकी है, लेकिन अभी फॉग दिख नहीं रही है। धीरे धीरे जैसे सर्दी बढ़ेगी तो फॉग भी आनी शुरू हो जाएगी। तो जब धुंध होता है तो क्या होता है, सारी चीजें धुंधली दिखती हैं। अब हमारे जो ऑथर है ना कार्ल ऑगस्ट, उन्होंने क्या करा है, उस फॉग की मूवमेंट को कंपेयर किया है कैट की मूवमेंट से। हाँ, ऐसा भी हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। छोटी सी पोम है, फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं इसे। बाकी अगर आपको कोई और टॉपिक पे वीडियो चाहिए, भाई मैम ये फटाफट से रिकॉर्डेड डाल दो चैनल पर, बता देना, कमेंट सेक्शन में आ जाएगी। तब तक के लिए क्लास 9th और 10th science and fun channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वीडियो ऑन डिमांड चल रहा है, जो जो बोल रहे हो वो वो अपलोड हो रहा है, ठीक है। तो अबाउट द पोएट, पोएट के बारे में हम जान लेते हैं। 1 मार्क का क्वेश्चन इसमें से बनता है, ठीक है। Carl August Sandburg was an American poet. वो कौन थे? एक अमेरिकन पोएट थे, राइटर थे और एडिटर थे। हमें सिर्फ और सिर्फ इनका नाम याद रखना, बाकी तो कुछ भी नहीं करना है।
ठीक है, चलिए अब एक बारी हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि इस पोम में हम पढ़ेंगे क्या। तो हम सबसे पहले यहाँ पर इंट्रोडक्शन लिख लेते हैं खुद ही। देखिए लेक्चर की स्लाइड्स आपको मिलेंगी science and fun की ऐप पर, कान खोलो, साइंस और एंड science and fun की ऐप पर आपको पूरी लेक्चर स्लाइड्स मिल जाएंगी। फटाफट से जाकर एप्लीकेशन को गूगल प्ले से डाउनलोड कर लीजिए, इतना तो करना आता ही है हमें, ठीक है। Fog is very small poem written by Carl Sandburg. He has described the process of arrival of the fog into the city and the harbor. Harbor मतलब क्या होता है? आप बोल सकते हो पॉक मतलब क्या होता है? देखो जो शिप्स होती हैं, बोट्स होती हैं, उनको टाई करा जाता है समुंदर के किनारे, सी के किनारे। देखा होगा फिल्मों में, देखा होगा। वैसे अगर आपने सी ऐसे ही नहीं देख रखी, मैंने भी नहीं देख रखी, सिंपल सी बात है, सोच रही हूँ गोवा चली जाऊँ एक बार सी को देखा हूँ। लेकिन आप तो, आपने देखी होगी, आप तो सब घूमने के बहुत ही ज़्यादा, आपके अंदर फन एलिमेंट है, बट मैं ट्रैवलिंग बहुत कम करती हूँ, ठीक है, क्योंकि दिल्ली रोज़ आना जाने में ही मेरी रोज़ ट्रेन की ट्रैवलिंग हो जाती है। तो यहाँ पर अगर आपने समुद्र का किनारा देखा है तो वहां पर आपने देखा होगा शिप्स को, बोट्स को टाई करा होता है, तो that part is called harbour, ठीक है। Okay, it he has very beautifully compared it to the cat, और बहुत ही सुंदर तरीके से उन्होंने उस चीज को कैट के साथ कंपेयर कर रखा है, मतलब फॉग को, ठीक है। बहुत ही छोटी सी है, एक स्टैंजा है, इससे ज्यादा कुछ है नहीं। क्वेश्चन आंसर पर हम ज्यादा फोकस करेंगे। The fog, अब ये ब्रैकेट में ना बहुत बड़ा मीनिंग लिख रखा है, अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं, धुंध, ठीक है। और वो कैसे बनती है? It is a thick cloud of tiny water, thick cloud, cloudy structure होता है टाइनी वाटर वेपर्स के साथ, ठीक है, ड्रॉपलेट्स के साथ, जो present in the atmosphere specially in winter, जो विंटर में दिखाई देती है, ठीक है। अब चलो पढ़ लेते हैं। The fog क्या लिख रखा है? The fog comes on a little cat feet, it sits looking over harbour and the city on silent haunches and then moves on. यहां पर क्या लिख रखा है, ध्यान से देखना कि जो फॉग है, जो फॉग है वो आती है on a little cat feet. Little cat feet मतलब जैसे एक कैट होती है वो चुप करके आती है धीमे धीमे। आपने बिल्ली देखी है, भाई चलती है ना, उसकी आवाज तक नहीं आती है। बिल-, बिल्ली अगर आपके घर पे भी आती है तो क्या करती है, अगर उसने करने, वरना तो उसके पैरों की टक टक आपको नहीं सुनाई देगी। तो यहाँ पर यही बोल रखा है, जो फॉग होती है वो भी साइलेंट क्रिएचर होती है एक तरह से, जैसे एक कैट होती है। मेटाफर का यूज कर रखा है, कंपेयर, कंपैरिजन, इनडायरेक्ट कंपैरिजन। और जैसी ही कैट आती है ना, वो धीमे धीमे आती है और ऐसे देखती है।
हमारे इस पर मैं एक इंसिडेंट बताती हूँ। हमारे घर में ना क्या था कि एक बार जो सोफ़ा होता है ना, सोफे के अंदर ना बहुत ज़्यादा चूहे घुस गए थे। अब यार देखो नॉर्मल घरों में ना मिडिल क्लास फैमिलीज में होता है ये, हैं? अगर आपके घर में नहीं होता तो भाई ठीक है, आप बहुत अमीर हो, लेकिन मैं अपनी बात बता रही हूँ। <laughs> तो क्या हुआ था कि एक ना हमारे सोफे में ना चूहे घुस गए थे। अब उसने सोफा भी फाड़ दिया और चूहा घुस गया। तो वहां पर ना हमारे रूम में ना एक कैट आ गई, बाहर से आ गई। अब जो कैट थी ना उसे पता चल गया था, because उनके अंदर इतनी स्मेलिंग पावर होती है, तो वो ना सोफे में ना ऐसे ऐसे चढ़ के उसने देखा कि यहाँ चूहा बैठा है और वो ऐसे चुप करके बैठ गई। और फिर वो सोफे को ऐसे ऐसे देखने लगी और चूहा जैसे निकलने की कोशिश करी ना उसको उठा के बाहर ले गई। It was like कि ये क्या हो रहा है, लेकिन हाँ सच में क्या होता है, जो कैट आती है वो दबे पांव आती है, फिर उसके बाद वो इधर इधर देखती है, ठीक है। और वैसी जो धुंध है वो भी बिना किसी आवाज के आती है और चुप करके ज-, बैठ जाती है, मतलब चुप करके दो, अ, थोड़ी देर समा जाती है किसी जगह पर, ठीक है। Over harbour and the city, over harbour मतलब पोर्ट या हम बोल सकते हैं डॉक, पोर्ट या डॉक, ठीक है। पोक तो नहीं बोल दिया ना, नहीं नहीं, पोर्ट, ठीक है। <laughs> तो यहाँ पर क्या है कि जो कैट होती है वो, अगर बोल दिया तो सॉरी हाँ पहले, तो जो कैट है वो हार्बर पर आती है, ठीक है, सिटी पर आती है और चुप करके बैठ जाती है, मतलब थोड़ी देर के लिए जो धुंध होती है वो फैलती है लेकिन एक जगह पर समा जाती है और फिर वो उस एरिया में इधर उधर देखती है, मतलब वो फैलती है, जो धुंध है वो फैलती है, इधर उधर फैलती है। On silent haunches and then moves on. Silent haunches का मतलब क्या होता है, सिटिंग विद नीज बेंड। अब जैसे बिल्ली जो होती है वो गोडों के बल, मतलब कि नीज के बल, घुटनों के बल ऐसे बैठ जाती है और फिर ऐसे ऐसे कैट देखती है, वैसे जो धुंध होती है वो एक जगह समा जाती है और ऐसे ऐसे कर कर फैल जाती है। अगर science and fun में की टीम में से कोई आया तो उनको लगेगा मैं डांस कर रही हूँ, ऐसे ऐसे ऐसे, देखिए स्टेप बना दिया मैंने। ओके, तो यहाँ पर क्या है, the fog comes on little cat feet, it sits looking over harbour and the city on silent haunches and then moves away and then moves on, मतलब कि और फिर वो चली जाती है हवा के साथ, हवा के साथ वो चली जाती है। वैसे ही जो कैट होती है वो थोड़ी देर के लिए बैठती है, जब उसे लगता है कि कोई आ रहा है तो वो भी चुप करके चली जाती है, ठीक है। तो अब चलिए इसमें से हम देख लेते हैं poetic devices और you can say literary devices. पहली बात है मेटाफर का यूज कर रखा है, क्यों, फॉग को कंपेयर कर रखा है कैट से, ठीक है, on little cat feet. Rhyme क्या है इसमें, कोई राइम है ही नहीं क्योंकि poem is written in the free verse. अब अगर आप देखोगे पहला आ रहा है कम्स, feet, city, on, no comparison. अगर आप देखो यहाँ पर कोई राइम बन ही नहीं रही है, ठीक है। एंजैम्बमेंट का मतलब क्या होता है, when a sentence continue to the next line. अब अगर आप देखो यहाँ पर the fog comes on a little cat feet, मतलब क्या है, it sit looking then moves on, it sit looking and then moves on. अगर आप यहाँ देखोगे तो एक लाइन, एंजैम्बमेंट का ना बेटा सिंपल सा मतलब होता है, अगर एक सेंटेंस दूसरी लाइन में कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है, लेकिन कोई भी पंक्चुएशन मार्क यूज नहीं कर रखी। जैसे आप देखो यहाँ पर कम से इसके आगे कुछ भी नहीं है, फिर फुल स्टॉप लगा रखा है, फिर कुछ भी नहीं है, फिर कुछ भी नहीं है, फिर फुल स्टॉप लगा रखा है। मतलब एक ही लाइन को आपने कंटिन्यू कर लिया, एक ही सेंटेंस को आपने कंटिन्यू कर लिया दूसरी लाइन में, लेकिन without using the proper punctuation marks, तो उसे हम एंजैम्बमेंट कहते हैं, ठीक है। Personification, fog is personified, fog is personified मतलब फॉग क्या है, एक नॉन लिविंग थिंग है, उसे हमने लिविंग क्वालिटीज दे दी, तो वो बेटा क्या हो गया, पर्सोनिफिकेशन हो गया। अब इसके लिए ना हमारे को एनसीईआरटी क्वेश्चंस तो करने ही पड़ेंगे, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर। बेटा यहाँ पर जो क्वेश्चन आंसर है ना वो पोम से ज्यादा बड़े हैं। <laughs> मतलब कि हम ये कहें कि पोम तो सिर्फ एक स्टैंजा की लिखी, अ, एक स्टैंजा की लिखी अब मेरे को ना, और साथ ही साथ इसके क्वेश्चन आंसर हमारे बहुत ज्यादा बन रहे हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, what does Sandburg think the fog is like. तो यहाँ पर देखिए कार्ल ऑगस्ट सैंडबर्ग ने क्या लिखा है, ठीक है। देखिए ultimately I am saying you, बहुत ही सिंपल है, एक वर्ड का हम ये कहें कि यहाँ से हमारी वन मार्क आ जाती है, कार्ल ऑगस्ट सैंडबर्ग, पूरा नाम ये है, वरना आप कार्ल सैंडबर्ग भी बोल सकते हैं जैसे भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं। <laughs> मेरे को हंसी क्यों आ रही है, कोई पूछो तो सही, मुझे हंसी क्यों आ रही है, पूछो ना, पूछो मेरे को हंसी क्यों आ रही है। हंसी मेरे को इसलिए आ रही है कि मैं फॉग को ना सच में कैट से कंपेयर करने लग गई थी पढ़ाते पढ़ाते, और मुझे ऐसा लग रहा था कि कैट आएगी कभी तो फॉग को मैं कैट ना बोल दूँ, कैट को मैं फॉग ना बोल दूँ, मैं इतनी डूब गई थी और इतनी हंसी आ रही है मुझे, पता नहीं क्यों, ठीक है। कई बार होता नहीं है आपके साथ, मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि कहीं पर ही आपने कभी कोई चैप्टर पढ़ा हो या कोई पोम पढ़ी हो, उसी में आप जैसे डूब गए हो, होता है ना। Okay, what does Sandburg think the fog is like? तो Sandburg think that a fog is like a cat that comes silently so that no one can sense it arriving, ताकि कोई सेंस ना करे उसके अराइवल को। Question 2, how does the fog come? Fog कैसे आती है? As per the poet the fog comes very silently like a cat, ठीक है। What does it in the third line refer to? It refers to the fog. आगे, does the poet actually say that the fog is like the cat? क्या पोएट ने एक्चुअली कहा है कि फॉग कैट की तरह है? Find the three things that tell us the fog is like a cat. अब ऐसी तीन लाइंस को ढूंढिए जहां पर आपको ये पता चले कि जो फॉग है उसे कंपेयर कर रखा है कैट से।
The three things, uh, that the fog is like the cat there are as follow. भाई हाँ, पोएट ने कहा है the fog comes on its little cat feet. तो पहली लाइन हमारी बन जाती है the fog comes on its little cat feet, मतलब कंपैरिजन किया रखा है। It means that a fog enter the silently just like cat. Second आ गया हमारा it sits looking over the harbour and the city. अब वो क्या कर रही है, पूरे पोर्ट को या पूरे डॉक को, किनारे को देख रही है और शहर को देख रही है। The fog is compared to the cat, as cats also like to sit and look here and there. The fog is also looking while it sits over the city. मतलब जैसे वो समा रही है। थर्ड लाइन हमारा क्या है, on silent haunches and then moves on. On silent haunches and then moves on. The fog sit on the hair bended leg just like the cat and then moves away very quickly and silently just like a cat. Question number 2 हमारा आ जाता है, does the poem have a rhyme scheme? Poetry that doesn't have an obvious rhythm or rhythm is called a free verse. भाई हमने अभी पढ़ा है कि, अ, जब हमने लिटरेरी डिवाइसेस या poetic devices को देखा that it is written in the free verse. Okay, there is no rhyme scheme in the poem. It has neither internal nor external rhyme scheme. Hence we can say that it is a free verse, कि ये एक तरह की फ्री वर्स है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आ जाता है, और देखिए ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है दैट इज इंपॉर्टेंट। ओके, ये इंपॉर्टेंट है। जा-, जिस पोम को आपने लाइटली ले लिया ना, उसमें से एग्जाम में क्वेश्चन पक्का मानिए। जो एक स्टैंजा की पोम होगी ना, उसमें से क्वेश्चन आना ही आना है, लिख के ले लो आज मुझसे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आ जाता है, how does the poet compare fog to a living being? Poet कैसे कंपेयर करते हैं फॉग को लिविंग बीइंग के साथ? जो पोएट है वो कंपेयर करते हैं फॉग को कैट से। The silent step of the cat and the way it sits on its haunches is very similar. ये बहुत ही ज्यादा सिमिलर है तरीके से फॉग जैसे आती है सराउंड द सिटी और लुक ओवर इट। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2, what image does the poet give to the fog? कौन सी इमेज जो है, जो पोएट है वो गिव टू द फॉग, वो फॉग को देते हैं, ठीक है। What are the similarities between that image and fog? ये कैसी सिमिलैरिटी है फॉग और उसकी इमेज में? And that image and the fog, sorry fog जो उसकी इमेज है और फॉग से, ठीक है, ओके। तो व्हाट इमेज, क्या इमेज जो होती है पोएट देते हैं फॉग की? व्हाट आर द सिमिलैरिटीज, क्या सिमिलैरिटी है उसकी इमेज में और फॉग की खुद में, ठीक है। The poet look at the fog as living creature, उन्होंने उसकी इमेज कैसे बनाई, लिविंग क्रिएचर की, और उसे कंपेयर कर दिया कैट से, ठीक है। और जो फॉग है वो moves like the cat on a little cat feet and sit on haunches like a cat.
आगे चल लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, डिफिकल्टीज कम। अब ये वैल्यू बेस्ड थोड़ा सा आ गया, ठीक है। Difficulties come but they are not to stay forever, they come and go. Comment referring to the poem fog. Value based भी है और थोड़ा सा हम इसको एक बार रीड कर लेते हैं और उस पर थोड़ा सा मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। Difficulties when faced by the people tend to have some hopelessness and shattered. It takes a lot of courage to overcome any problem and to solve it. ठीक है, if we take a clue from the poem the, and compare the difficulties to the fog, we find that it is just like fog, difficulties also come and go. Uh, one need not to be hopeless and lose courage when problems come. One should rather think of it as fog, meaning that it has not come to stay but will always leave like a fog. अब यहाँ पर देखिए, उन्होंने कहा कि मुश्किलें जो हैं जिंदगी की कब आती हैं, ठीक है, और लेकिन वो परमानेंटली आपकी लाइफ में स्टे करने नहीं आ रही हैं। आपको कमेंट करना है compared with the poem fog, value based question. देखिए, जिंदगी में आपको बहुत ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। जैसे आपकी जिंदगी में कभी परेशानी आएगी ना, प्रॉब्लम आएगी, तो आप सबसे पहले निराश हो जाते हो, होपलेस हो जाते हो और शटर मतलब बिखर गए, हाय दिल टुकड़ा टुकड़ा हो गया और गिर गया बाजार में। ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आपको क्या करना है, उस समय आपको हिम्मत रखनी है। अगर हम पोम से कंपेयर करेंगे तो हमने देखा कि जो फॉग है, फॉग है, धुंध है, वो आती है चली जाती है। कई बारी बहुत ज्यादा सर्दी होती है तो एक दिन के लिए, दो दिन के लिए धुंध जो होती है, सूरज निकलता नहीं है। लेकिन जब गर्मियां आती है, जब वो टाइम पीरियड खत्म हो जाता है तो वो फॉग चली जाती है। वैसी लाइफ में भी जब भी आपको दिक्कतें आई तो हमेशा याद रखिए कि वो परमानेंटली आपके घर घर बसाने के लिए नहीं आई हैं, ठीक है। प्रॉब्लम्स हमेशा आती उन्हीं के पास है जिनको उससे झेलने की हिम्मत होती है, ठीक है। हमेशा याद रखिए, अगर आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, पर्सनल हैं, अगर आपको पढ़ाई में दिक्कत आ रही है, कुछ भी आ रही है, आप याद रखिएगा दिक्कतें भी उसी के ज़िंदगी में आती हैं जिनके अंदर जज्बा होता है उन, उन्हें झेलने का। अगर कोई वैसे ही बोंदू राम है, सुस्त बंदा है, तो जिंदगी भी उनके घर में मुश्किलें देती नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है उसने तब भी कुछ नहीं करना, जब अगर वो अभी कुछ नहीं कर रहा तो बाद में क्या करेगा, है ना। तो जब भी आपकी लाइफ में मुश्किलें आ रही हैं, जब भी आपका ग्राफ स्ट्रेट नहीं है, तो मान लीजिए कि आप सही राह पर जा रहे हैं या सही राह पर नहीं भी गए हैं, अब गलत राह पर थे, वो टेढ़ी मेढ़ी राहें आपको सीधी राह की ओर लेकर जा रही हैं, ठीक है।
चले आगे बढ़ते। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था प्रीवियस ईयर का। और अगर अभी तक आपने चैनल को लाइक नहीं करा है, सब्सक्राइब नहीं किया, तो यार कर लो ना, अपने दोस्तों में बांट दो, एग्जाम टाइम आ रहा है, science and fun की ऐप को डाउनलोड करो, क्रैश कोर्स आ रहा है, फ्री ऑफ कॉस्ट आ रहा है आपके लिए, ठीक है। इससे ज्यादा science and fun से क्या क्या चाहते क्या हो तुम लोग? कुछ चाहते हो? नहीं चाहते ना। Free crash, free crash course आ रहा है आपके लिए। सेकेंडली आपको बस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, प्रैक्टिकली लर्न करें, थोड़ा सा आपको मोटिवेशन भी मिल रही है, मेरी एक्टिंग भी मिल रही है, और क्या चाहिए? कुछ चाहिए? नहीं चाहिए ना? तो चलिए, thank you so much everyone. I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। अगर आपके लिए कोई सजेशन है, अगर आप, मैं आपको बार-बार कह रही हूँ, english की Videos जो अपलोड हो रही हैं आपके लिए वो वीडियो ऑन डिमांड है। मतलब क्या, जो आप कमेंट सेक्शन में टॉपिक लिखते हो उसको मैं उन टॉपिक से एक टॉपिक पिक करती हूँ और अगला लेक्चर उसी पे बनाती हूँ, ठीक है। जो जो आप बोल रहे हो वो वो हो रहा है, जैसा जैसा आप चाह रहे हो वैसा वैसा हो रहा है। बस आपका साथ, आपका प्यार कभी खत्म नहीं होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। Thank you so much everyone, ध्यान रखिएगा अपना। हेलो एवरीवन, इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं एक साइंटिस्ट के बारे में जिनका नाम है रिचर्ड एब्राइट। अब हम जानेंगे कैसे उनके अंदर साइंस के लिए क्यूरियोसिटी उत्पन्न हुई और कैसे उन्होंने अपनी साइंटिफिक जर्नी में अचीवमेंट्स को पाया। तो आइए अब हम पढ़ते हैं पूरे चैप्टर को। Hello everyone, welcome to science and fun class 9th and 10th YouTube channel. मेरा नाम है रुबैना तलवार और आज हम करेंगे the making of a scientist. अब ये जो चैप्टर है आपका बहुत ही ज़्यादा डिमांडफुल चैप्टर है, तो चलिए आज हम इसका वन शॉट कर ही लेते हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर दीजिए, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले हम जानेंगे ऑथर के बारे में, ठीक है। तो द मेकिंग ऑफ साइंटिस्ट के ऑथर हैं रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन। वो एक अमेरिकन न्यूज़पेपर राइटर थे और बाद में वो क्या बन गए, एक फ्रीलांस बन गए, ऑथर बन गए मैगजीन के आर्टिकल्स के, ठीक है, बुक्स के, और स्पेशली जो टॉपिक होते थे जो स्पोर्ट्स और स्काउटिंग पर डिपेंडेंट होते थे। क्या हमें याद रखना है? नहीं रखना है, ठीक है। तो अल्टीमेटली हमारा अबाउट द चैप्टर जो है वो इंपॉर्टेंट है। तो रिचर्ड एब्राइट एक साइंटिस्ट थे, उन्हें सर स्कॉलर अवार्ड भी मिला था, ठीक है, प्लो अवार्ड फॉर बायोकेमिस्ट्री और साथ ही साथ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पर भी मिला था। अब उसके बाद हमने देखा कि उनका बहुत ही ज़्यादा फैसिनेशन था बटरफ्लाइज को लेकर, जिसकी वजह से जो बटरफ्लाई कलेक्शन था उसकी वजह से जो साइंस वर्ल्ड है उनके लिए ओपन हुआ था, ठीक है। आगे देख लेते हैं, ये जो कहानी है वो रिचर्ड एच एब्राइट के बारे में है, जो बहुत ही ज़्यादा हम ये कहें कि पेनिनसुला यूएसए में पैदा हुए थे, टाउन में, जहाँ पर कुछ ज़्यादा कुछ करने को था नहीं, तो उनका शौक था कि वो चीज़ों को कलेक्ट करें, मतलब कलेक्टिंग थिंग उनकी एक हॉबी बन गई थी। तो जब वो बच्चे थे तो वो बटरफ्लाई को कलेक्ट करते थे और इसी के साथ हम आगे जाकर देखेंगे कि कैसे वो एक क्यूरियस जो बच्चा है, क्यूरियोसिटी जिसके अंदर है, वो एक तरह का महान हम कहे साइंटिस्ट बन गया। ठीक है, तो ये अबाउट द चैप्टर था जो मैंने बोला है हिंदी में, वही लिखा हुआ है, आप रीड कर लीजिएगा, स्लाइड्स आपको science and fun की ऐप पर मिल जाएंगी। एट द एज ऑफ 22, अब अल्टीमेटली अपनी बुक को खोल लीजिए क्योंकि यहाँ से हमारी बुक रीडिंग स्टार्ट हो जाती है। वर्ड मीनिंग ब्रैकेट में दे रखे हैं, तो आप अभी लिखना चाहो तो लिख लो साइड बाय साइड, नहीं लिखना चाहो तो स्लाइड्स आपके पास अवेलेबल होंगी science and fun की ऐप पर। ठीक है, at the age of 22, a former A former Scout of the Year excited the scientific world with a new theory on how cells work. At the age of 22, मतलब कि एब्राइट की उम्र 22 थी, a former, former का मतलब होता है previously been on a particular thing और you can say भूतपूर्वक। Scout of the Year, Scout of the Year मतलब कि you are the member of some organization that inspire others. ठीक है, तो एक तरह का बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट से भरा साइंटिफिक वर्ल्ड हो गया था जब एक नई थ्योरी आई थी कि कैसे सेल्स वर्क करा जाता है। देखिए पूरा का पूरा ना science and fun बिल्कुल मैच कर रहा है इस पे, क्योंकि यहाँ फन एलिमेंट ये है कि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा साइंटिफिक टर्म्स को यूज़ कर रखा है english लैंग्वेज में, और मैं ठहरी कॉमर्स, तो मेरे साथ तो बहुत ही ज़्यादा फन होता है जब भी मैं ये चैप्टर को पढ़ाती हूँ। दीक्षा मैम या सोनम मैम होती तो वो आपको ज़्यादा साइंटिफिक टर्म्स पर बताती हैं, लेकिन फन एलिमेंट इसमें ये है कि भाई एक english के टर्म्स में हमें इसको कैसे पढ़ना है, तो मैं आपको सिर्फ english के टर्म्स में ही बताऊंगी। ठीक है, एज अ लैंग्वेज पर्सपेक्टिव, ज़्यादा साइंटिफिक टर्म्स पर मैं ज़्यादा <laughs> छेड़ूंगी नहीं, मैंने कुछ गलत वलत बोल दिया ना तो तुम कहोगे आरे आरे, और मैं कहूँगी मैं तो कॉमर्स की हूँ। <laughs> अल्टीमेटली चलिए स्टार्ट करते हैं। Richard H Ebright and his college roommate, Richard H Ebright और उनके जो कॉलेज रूममेट थे उन्होंने एक्सप्लेन किया था the theory in the article, एक आर्टिकल में इन द प्रोसीडिंग, प्रोसीडिंग्स का मतलब क्या होता है, एक book publish of a set of meeting और अ कॉन्फ्रेंस, मतलब बैठकों या सम्मेलन के एक सेट की एक प्रकाशित रिपोर्ट होती है। ठीक है, तो मतलब प्रोसीडिंग क्या होगा, कोई एक हम ये करें कॉन्फ्रेंस या मीटिंग को पब्लिश किया गया of the National Academy of Science. तो यहाँ पर क्या हुआ था, उन्होंने एक आर्टिकल पब्लिश किया नेशनल एकेडमी ऑफ Science के प्रोसीडिंग्स में। ठीक है, अल्टीमेटली हमें ये चीज समझ में आ गई। आगे देखते हैं, it was the first time, ये पहली बार था, the importance first time this important scientific journal has ever published the work of the college students. In sports, th-, uh, that would be like making the big leagues. अब यहाँ पर क्या है, ओके, आगे ध्यान से देखते हैं। It was the first time, अब हमने, uh, यहाँ पर देखा कि ये पहली बारी था कि जो एक इंपॉर्टेंट साइंटिफिक जर्नल मतलब पत्रिका में एक कॉलेज जाते हुए बच्चों का हम ये कह सकते हैं, uh, एक आर्टिकल पब्लिश हुआ। तो it was like a big league. अगर हम ये बोलें मतलब बिग लीग, लीग, ठीक है, लीग मतलब क्या होता है, in a field of a tough competition and a high rewards, the largest और the foremost of the kind, मतलब कि कुछ एक बहुत ही बड़ी चीज की उपलब्धि को प्राप्त कर लेना। Okay, at the age of 15 and hitting a home run your first time at the bat, मतलब यहाँ पर अल्टीमेटली थोड़ा सा कंपेयर कर रखा है क्रिकेट के साथ कि जैसे एक बिग लीग होती है तो वैसे ही आप यहाँ पर ये कह दीजिए कि एक कॉलेज बच्चों का हम यहाँ पर ये बोलें कि एक साइंटिफिक जर्नल में आर्टिकल पब्लिश करना, it was a like outstanding performance, जैसे कि कोई छक्का ही मार दिया हो बैट से, ठीक है। फॉर रिचर्ड एब्राइड, रिचर्ड एब्राइड के लिए it was the first time long string of achievement in science and other field. तो it was the first achievement हम ये कहेंगे पूरे साइंटिफिक जर्नी में। At and it all started with butterflies, और ये सारी की सारी जो कहानी थी ना बेटा वो बटरफ्लाई से शुरू हुई थी, ठीक है, क्लियर हो गया। Okay. An only child, Ebright grew up north of Reading, Pennsylvania. Uh, there wasn't much I could do to there, he said. I certainly couldn't play football as baseball, uh, with a team of one, but there was one thing I could do, that is collecting. तो जब वो यूएसए के एक स्मॉल टाउन में पैदा हुए तो वहां पर कुछ ज्यादा करने को था नहीं, ऐसा एब्राइड कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं वहां पर फुटबॉल या बेसबॉल तो नहीं खेल सकता था, लेकिन एक चीज मैं कर सकता था, वो था चीजों को कलेक्ट करना। Okay, so he did it, और उन्होंने किया, एंड did he ever, और उन्होंने हमेशा वो चीज करते रहे। Beginning in the kindergarten, Ebright collect butterfly with the same determination that is marked all his activities. तो उन्होंने स्टार्ट कब किया, जब वो किंडरगार्टन में थे, ठीक है। और हाँ, हम ये कह सकते हैं जो उनकी स्टार्टिंग जर्नी थी साइंटिफिक की, वो थी बटरफ्लाई कलेक्शन की, और वो वैसी की वैसी ही रही, मतलब वैसी की वैसी ही रही, means it was with that same determination. बेटा आप कोई भी काम करते हो ना, कोई भी काम करते हो लाइफ में, तो 100% अपना फोकस होना चाहिए, ठीक है, चाहे छोटे से छोटा काम हो, बड़े से बड़ा काम हो, क्योंकि काम काम है, अल्टीमेटली रिमेंबर दिस। तो जितना आप डिटर्मिनेशन के साथ चाहे छोटा सा काम भी करते हो ना, 100% देकर करते हो, कहीं ना कहीं वो आपको लाइफ में यूजफुल होता है। अगर आप कंसंट्रेशन से सुन रहे हो तो कहीं ना कहीं लाइफ में कंसंट्रेशन पावर को इंक्रीज करने के लिए आपकी ये एक्टिविटी यूज होती है। अगर आप लिख रहे हो और बहुत प्यार से, बहुत अच्छे हैंडराइटिंग से लिख रहे हो, तो कहीं ना कहीं आप कोई भी इंपॉर्टेंट पेपर लिखोगे, वो हैंडराइटिंग प्रैक्टिस आपको हेल्प करती है। अल्टीमेटली हर काम में अपना अगर आप फोकस करते हो, चाहे कुछ भी कर रहे हो, even though you are playing, अगर खेलने में आप 100% डिटर्मिनेशन के साथ खेल रहे हो तो वो खेल भी काम आता है।
है ना। चलें आगे, आगे चलते हैं। ही ऑल्सो कलेक्टेड रॉक्स, उन्होंने क्या क्या कलेक्ट किया, उन्होंने रॉक्स को कलेक्ट किया, ठीक है, फॉसिल्स को कलेक्ट किया। फॉसिल्स क्या होते हैं, रिमेन, हम यहाँ पर बोले हैं कि कोई एम्बेडेड रॉक का हो गया, एनिमल का हो गया, तो यहाँ पर हम ये बोलते हैं फॉसिल, मतलब जीवाश्म, ठीक है। ही बिकेम ईगर एस्ट्रोनॉमर, तो वो खगोल वैज्ञानिक, एस्ट्रोनॉमर कौन होता है, an expert in a study of astronomy, ठीक है। To sometimes started start gazing all night, तो उन्हें मतलब कि अगर एस्ट्रोनॉमी का शौक था तो वो भी हंड्रेड परसेंट वो देते थे, ठीक है, सारी सारी रात तारों की छाँव में देखते रहते थे। तो ये सारी चीज़ें उनकी काइंड ऑफ एक्टिविटी थी। For the first he had driving curiosity along with the bright mind, मतलब कि हम ये कह सकते हैं, पहली बात तो ये है फ्रॉम द फर्स्ट कि भाई उनके अंदर जो क्यूरियोसिटी, जो जिज्ञासा पैदा, पैदा हो रही थी, साथ साथ एक उनका ब्राइट माइंड भी था, ठीक है। खाली फालतू की क्यूरियोसिटी नहीं, अगर क्यूरियोसिटी आई है तो उसको बहुत क्लियर करना है, मतलब कि बहुत ही अच्छा माइंड है। He also had a mother who encouraged him the interest in learning. She took him on the trips, brought some telescope, microscope, cameras, mounting material and other equipment necessary and helped him in many other ways. तो यहाँ पर ये बोल रखा है कि साथ ही साथ हम ये कह सकते हैं कि उनकी जो मॉम थी वो भी बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव नेचर की थी। वो उनको ट्रिप्स पर लेकर जाती थी। जो साइंटिफिक इक्विपमेंट्स होते हैं जैसे कि माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप और कैमरा, माउंटिंग मटेरियल, वो सबका सब इक्विपमेंट्स जो होते हैं, नेसेसरी आइटम्स जो होती हैं पर्टिकुलर पर्पस के लिए या हम ये कहें साइंस के लिए, वो उनको कलेक्ट करके उन्हें देती थी। और बहुत ही ज़्यादा कामों में हम ये कह सकते हैं एब्राइट की जो मॉम थी वो भी बहुत ज़्यादा हेल्प करती थी, ठीक है। I was, I was his only companion until he started school, his mother said. After that I would bring home friend for him, but at night we just did other, uh, just did things together. Richie was my whole life after his father died when Richie was in the third grade. अब यहाँ पर ये बोल रखा है कि उनकी मॉम कहते हैं कि मैं ही खाली उनकी साथी थी, मतलब एब्राइट की, अ, एब्राइट की मॉम कहती हैं कि मैं ही खाली एब्राइट की कौन थी, कंपेनियन थी जब तक उसने स्कूल स्टार्ट नहीं किया था। तो स्कूल के बाद कई बारी मैं दोस्त लेकर आती थी उसके लिए, फ्रेंड्स लेकर आती थी, घर ही लेकर आती थी, लेकिन रात के टाइम सिर्फ मैं और मैं और रिची जो थे, मतलब रिचर्ड एब्राइट, जैसे मम्मी आपको प्यार से गोलू मोलू बोल देती है ना, तो वैसे ही उन्होंने रिचर्ड को रिची बोला है, ठीक है। तो वो कहती हैं कि रात के टाइम सिर्फ मैं और मेरा बेटा ही होता था और हम सारी चीज़ों को इकट्ठा बैठकर करा करते थे, मतलब कोई भी काम वगैरह सब इकट्ठा करते थे। तो वो यहाँ पर कहती हैं कि जो रिची है वो मेरी पूरी ज़िंदगी बन गया था उनकी, आ, उनके पति की मृत्यु के बाद। जब, आ, आ, रिचर्ड एब्राइट थर्ड ग्रेड में थे तो उनके फादर की डेथ हो गई थी, तो उसके बाद उनकी मॉम और रिची खुद वो ही दोनों एक दूसरे का सहारा थे, एज अ फ्रेंड भी रहते थे। तो आगे देख लेते हैं हम।
आगे देखें, she and her son spend almost every evening at the dining room table. उसके बाद if he didn't have things to do, I found work for him. Not physical work, but learning thing. His mother said he liked it, he wanted to learn. अब उन्होंने कहा कि, अ, हर शाम, अ, जो डाइनिंग रूम में रिची और मैं इकट्ठे टाइम को स्पेंड करते थे, ठीक है। अगर कोई काम नहीं होता था तो मैं उसके लिए काम लेकर आती थी। अब ये कोई नहीं है कि फिजिकल वर्क जाके जाओ धनिया पुदीना लेकर आ जाओ या पापा की पर झाड़ू पोछा लगा दो, तो ऐसा नहीं कहती थी, है ना। तो मैं उसके लिए चीज़ों को लर्न करवाती थी, मतलब कि बुक्स लेकर आना, चीज़ों को समझाना, क्वेश्चंस देना। तो उनकी मॉम कहती हैं कि रिची को लर्न करना बहुत पसंद था, मतलब रिचर्ड को लर्न करना बहुत पसंद था, उसे, अ, पढ़ना बहुत पसंद था, ठीक है। आगे चलते हैं। And he learn he did, and he learn he did, और जो वो समझता था वो वो करता भी था। He learn top grades in school, मतलब ही अर्नड, अर्न मतलब यहाँ पर बोला गया है कि उनके टॉप ग्रेड्स आते थे, मतलब कि इंटेलिजेंट बच्चा था भाई। On every day things he was just like every day other kid, his mother से। But by the time he was in the second grade, Ebright had collected all twelve, 25 sp-, species of butterfly found around the hometown. अब यहाँ पर उन्होंने ये कहा है कि क्या हुआ था कि वो हर रोजाना की तरह जैसे नॉर्मल सारे बच्चे होते हैं वैसे ही था, जैसे बच्चे स्कूल जाते हैं आते हैं। लेकिन हाँ, ये यहाँ पर ये था कि जब वो सेकंड क्लास में हो गए, सेकंड ग्रेड में हो गए, ठीक है, सेकंड ग्रेड में हो गए, तो 25 टाइप्स की या जो 25 स्पीशीज होती हैं, ठीक है, प्रजातियाँ होती हैं बटरफ्लाई की, तितलियों की, वो इकट्ठी कर चुके थे जो उनको होम टाउन में अपने आसपास मिल रही थी। अब यहाँ पर 25 टाइप ऑफ बटरफ्लाईज आपकी बुक में दे रखे हैं, ठीक है। अ, यहाँ पर species and sub species of the butterfly collected 6 weeks in the reading, ठीक है। यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल आई ब्राउन हो गया, वुड नाइम्फ हो गया, मोनार्च और मिल्क वीड हो गया, ओलंपिया हो गया, क्लाउडलेस सल्फर हो गया, यूरोपियन कैबेज हो गया। आप तो भाई साइंस के हो तो आपको टाइप्स ऑफ बटरफ्लाईज अगर पता हो, सिल्वर ब्लू, ठीक है, वाइट एम हेयर स्ट्रीक, तो it is a kind of 25 type of the species जो उनके होम टाउन में मिलती थी बटरफ्लाईज की, मतलब खोजी जाती थी, उन्होंने सारी की सारी कलेक्ट कर ली थी। That probably would have been and, uh, been the end of my butterfly collecting, he said. But then my mother got a children's book called The Travel of Monarch X. अब यहाँ पर क्या है, वो कहते हैं कि मैंने 25 टाइप की जितनी भी ये स्पीशीज थी उनको कलेक्ट तो कर लिया था, तो इट मस्ट बी कि मेरी जो कलेक्शन ऑफ बटरफ्लाई थी वो एंड हो गई थी, मतलब कि जब journey to collect the butterfly it came to end. लेकिन क्या हुआ, एक दिन मेरी मॉम जो थी वो मेरे लिए एक बुक लेकर आई जिनका नाम था the travel of monarch X. अब monarch is a kind of butterfly only, ठीक है। आगे, that book which told how much how monarch butterfly how monarch butterfly migrate, ठीक है, यहाँ पे देखिए मैं लिख देती हूँ, ठीक है, how monarch butterfly migrate to Central America, open the world of science to the eager young collector. आगे देखते हैं, यहाँ पर उन्होंने मीनिंग्स देखे, मैंने ब्रैकेट में लिख रखे हैं, तो I am not confusing you by reading the meanings, but मैं आपको, अ, यहाँ पर स्लाइड्स में मीनिंग दे रही हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। हिंदी english दोनों में लिखा हुआ है तो कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। दैट बुक, उस बुक, अ, बुक में ये बता रखा था कि जो मोनार्क बटरफ्लाईज होते हैं, मोनार्क बटरफ्लाई क्या होती है, एक लार्ज माइग्रेटरी ऑरेंज और ब्लैक कलर की बटरफ्लाई होती है जो मेनली नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती है। कैसे वो माइग्रेट करती है, माइग्रेट मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं अमेरिका में। Open the world of science, जिसने साइंस की दुनिया खोल दी, टू ईगर यंग कलेक्टर। जो यंग कलेक्टर कौन है, दैट इज एब्राइड इटसेल्फ, ठीक है, हिमसेल्फ। मतलब यहाँ पर ये बोल रखा है कि कैसे जो मोनार्क बटरफ्लाईज हैं उनकी क्या मूवमेंट होती है, कैसे वो माइग्रेट करती हैं अमेरिका में, और इसकी वजह से उनके अंदर जो क्यूरियोसिटी थी वो भी, अ, उत्पन्न हो गई। तो कलेक्टर कौन है यहाँ पर, एब्राइड ही है, लेकिन कलेक्टर मतलब एकत्र करने वाला या कुछ चीजों को कलेक्ट करने वाला एज एन हॉबी, ठीक है, ओके। आगे चलते हैं। At the end of the book, उस बुक के एंड में लिखा हुआ था, क्या लिखा हुआ था, readers were invited to help study butterfly migrations. तो बुक के एंड में लिख रखा था कि जो रीडर्स हैं उनको इनवाइट करते हैं कि वो हेल्प करें हमारी कि कैसे जो बटरफ्लाईज होती हैं वो माइग्रेट करती हैं, ठीक है। माइग्रेशन मतलब उनकी क्या सीजनल मूवमेंट होती है। They were asked to tag butterfly for the research by doctor Frederick A Urquhart of the University of Toronto, Canada. तो यहाँ पर डॉक्टर फ्रेडरिक ए उर्कुहार्ट के जो ये प्रोफेसर थे उनके द्वारा ये बोला गया था कि भाई देखिए बटरफ्लाई पे ना टैग कर देना, मतलब कि स्टिकर लगा देना, और इससे ये पता चलेगा कि क्या जो बटरफ्लाईज होती है कैसे माइग्रेट करते हैं, ठीक है जी। आगे चलते हैं, ठीक है। Ebright mother wrote to doctor Urquhart that and soon Ebright was attaching light adhesive, ठीक है, tags to the wings of the monarch. Anyone who found a tagged butterfly were asked to send the tag to Doctor Urquhart. अब यहाँ पर ये बोल रखा है कि एब्राइड मदर ने डॉक्टर उर्कुहार्ट को लिखा कि जो सून मतलब जल्द ही एब्राइड भी क्या करेगा, अटैच करेगा उन टैग्स को बटरफ्लाई के विंग्स पर, और जो इसने भी वो टैग बटरफ्लाई खोजी तो उसे, अ, डॉक्टर उर्कुहार्ट के पास भेजा जाए, ठीक है, मतलब उस बटरफ्लाई को। आगे चलते हैं। The butterfly collecting season around reading last six, uh, six weeks in the late summer. अब जो बटरफ्लाई कलेक्टिंग सीजन था वो और रीडिंग, अ, बटरफ्लाई पे रिसर्च वो छह हफ्तों तक चला समर में, ठीक है। If you are going to chase them one by one you won't catch so many. So the next step for Ebright was to rate a flock. Flock क्या होता है? पशु का समूह या number of, uh, birds of one kind feeding, resting और ट्रैवलिंग टुगेदर ऑफ द बटरफ्लाई। तो देखिए एक एक बटरफ्लाई को कलेक्ट करना it is a so much time consuming. तो अगला स्टेप एब्राइड के लिए ये हुआ कि वो क्या करे, वो रेज करे, मतलब कि उत्पन्न करे, ठीक है, बढ़ाए क्या पशु का समूह या नंबर ऑफ बर्ड्स, मतलब कि उन्हें रेज करे, उन्हें खिला पिलाकर, ठीक है, बटरफ्लाईज को कि जुट, एक तरह का जुट सम्मेलन इकट्ठा हो जाए।
ठीक है, उसके बाद he would catch a female monarch. अब उसने क्या करा, उसने फीमेल मोनार्क को कैच करना और उनके एग्स को ले लेना और फिर उन्हें बड़ा करना, मतलब रेज करना in the basement through their life cycle, जैसे जैसे उनकी लाइफ साइकिल होती है, ठीक है। फ्रॉम एग, पहले एग से कैटरपिलर, कैटरपिलर से प्यूपा, प्यूपर से एडल्ट बटरफ्लाई। तो this is the cyclic movement, ठीक है, हम ये बोल सकते हैं life cyclic movement of the butterfly. तो कैसे करना है उनको, कैसे करना है, तो उन्होंने पूरा प्रोसेस किया, फीमेल मोनार्क को लिया, उनके एग्स को लिया, फिर उन्हें रेज किया और सारे जो लाइफ, अ, मूवमेंट्स होते हैं उन्हें देखा, जैसे egg to caterpillar, caterpillar to pupa, pupa to adult butterfly. Then he would tag the butterfly wing and let them go. फिर उसके बाद उन्होंने बटरफ्लाई को टैग करा विंग्स में और फिर उन्हें उड़ा दिया। फॉर सेवरल ईयर, बहुत सालों तक उनकी जो बेसमेंट थी उसमें थाउजेंड ऑफ मोनार्क थे, डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट, मतलब काफ़ी मोनार्क थी, ठीक है, और अलग-अलग स्टेजेस ऑफ, uh, लाइफ साइकिल में थी, कोई कैटरपिलर, एग या प्यूपा या एडल्ट बटरफ्लाई, तो वो ऐसे करके रेज कर रहे थे। आगे चलते हैं, तो यहाँ पर देखिए number and kind of butterfly collected in the sixth week. तो ये टाइप्स ऑफ बटरफ्लाई है, मोनार्क हो गया, व्हाइट एंड सल्फर हो गया, ब्रश वुड हो गया, वुड नैम्प एंड, uh, ये हो गया, ठीक है। तो ये सारी type of number of numbers collected और टाइप्स ऑफ ये काइंड ऑफ बर्ड जो उन्होंने सेलेक्ट करी थी। आगे चलते हैं। Eventually I began to lose interest in tagging butterfly. यार कितना ही कोई, अ, बटरफ्लाई को टैग करेगा, है ना। अगर मेरे जैसा हो तो बटरफ्लाई टैग ही नहीं करूँगी मैं, बड़ा ही से आपका यार, है ना, बड़ा ज़्यादा। Okay, butterflies are a kind of my hair, ठीक है। What a comparison I did ना, कि भाई कैसे एक के बालों को इकट्ठा करूँगी मैं, ऐसा थोड़ी होता है, बहुत सारी हैं। Eventually I began to lose interest in tagging butterfly. तो उन्होंने कहा इवेंचुअली जो मेरा इंटरेस्ट था बटरफ्लाईज को टैग करने का यार लूज हो गया, ठीक है। इट टेडियस मतलब इट टेडियस मतलब कि बहुत ज़्यादा लॉन्ग प्रोसेस था, स्लो प्रोसेस था और ज़्यादा फीडबैक भी नहीं आ रहा था। There is no not much feedback, Ebright ने कहा। In the all time I did, he laughed, only two butterfly I tagged were recaptured and they were not more than 75 miles from where I lived. उन्होंने कहा इतनी सारी बटरफ्लाईज को मैंने टैग किया लेकिन उनमें से सिर्फ दो बटरफ्लाई मिली और वो भी मेरे घर के पास 75 माइल्स या मतलब ज़्यादा दूरी पर नहीं, वहाँ से मिली, बाकी कोई जो टैग बटरफ्लाई थी उनकी मूवमेंट नहीं पता चली, ठीक है। तो यहाँ तक हमने कर लिया। Then in the seventh grade, फिर वो कहते हैं कि सेवेंथ ग्रेड में उनको एक हिंट मिला ऑफ रियल साइंस, जब उन्होंने एक काउंटी, काउंटी मतलब क्या होता है, रीजन साइंस फेयर में पार्ट लिया और वहाँ पर वो हार गए, ठीक है। तब उन्हें पता चला अच्छा भाई साइंस होती क्या है actually. It was really a sad feeling to sit there. वास्तविकता में वो कहते हैं बहुत ही ज्यादा सैड फीलिंग थी वहाँ बैठना, and not get anything while everybody else had won something. मतलब ये सबसे ज्यादा बहुत ही ज्यादा हम ये कह सकते हैं कि दिल टूटने वाली बात थी कि हम अपने आप को बहुत साइंस की दुनिया में कुछ ना कुछ मानते हैं और हमें कोई भी रिवॉर्ड नहीं मिला था। तो ये थोड़ा सा दिल टूटने वाली बात थी जो चूर चूर हो गया होगा, एब्राइट ने कहा।
क्योंकि सबको कुछ ना कुछ मिला लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं करा। क्यों? क्योंकि उनकी जो his entry was slides of frog tissue which he showed under a microscope. उन्होंने क्या करा था, उन्होंने his entry was slides of frog tissue, जैसे आपको स्लाइड्स दिख रही हैं, ये english में पढ़ाने में अच्छा है, लेकिन अगर Science में आपको आशु सर की वीडियो बहुत पसंद आती है, क्यों Science इसमें आशु सर की वीडियो पसंद आती है? क्योंकि वो हर चीज़ को प्रैक्टिकली आपको करके दिखाते हैं, है ना। english में मैं आपको एक्टिंग करके दिखा दूंगी, ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग, लेकिन अगर आप Science के स्टूडेंट हैं तो आपको आशु सर की वीडियोस क्यों पसंद आती हैं बताइए? कि अगर फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा पानी पिया, तो वो ना क्या करेंगे, पानी खोल के पीकर आपको दिखा देंगे पानी ऐसे पीते हैं। मेरे को ना प्यास लग रही थी, मैंने कहा एग्जाम्पल भी जच रहा है क्लास में तो यही कर देती हूँ, दिल की बात बोलनी नहीं थी ना, है ना, ऐसे कह रहे होंगे आप, बट यार हो जाता है। <laughs> जोक्स अपार्ट, चलो तो उन्होंने क्या करा था, फ्रॉग टिश्यूज को दिखाया था स्लाइड्स में, ठीक है, ले, स्लाइड्स में जो माइक्रोस्कोप के अंडर ही दिखती, लेकिन जो उन्होंने रियलाइज किया, जो विनर हैं उन्होंने रियल एक्सपेरिमेंट्स दिखाए थे, खाली नीट डिस्प्ले नहीं दिखाया था, है ना। अब आशु सर भी तो यही करते हैं, आप अगर कोई एक्सपेरिमेंट करना है तो वो आपको करके दिखाएंगे, रियल एक्सपेरिमेंट करके दिखाएंगे। अगर वो स्लाइड्स में यही दिखा दे तो वो मजा नहीं आता, तो डिफरेंस क्या क्रिएट हुआ उसमें, कुछ भी नहीं होता है उसमें तो, है ना। तो उन्होंने देखा कि जिन लोगों ने उपलब्धि प्राप्त की है तो उन्होंने रियल एक्सपेरिमेंट को दिखाया है, ठीक है। आगे चलते हैं। Already the competitive spirit, uh, that drive Richard Ebright was appearing. I knew that for the next year fair I would have to do real experiment. The subject I knew was most about the insect work I have I would been doing in the past several years. I had been, sorry, ठीक है, I had been doing in the past several years. अब यहाँ पर क्या लिख रखा है, अब उनको ये पता था कि अगले साल उनको Science फेयर में करना क्या है, और उनको करना है ये कीड़े मकोड़े इंसेक्ट्स पर, जिसपे उसमें आ, क्या है कि वो सेवरल ईयर से उसी पर रिसर्च कर रहे थे, मतलब, और उनमें भी उनको बटरफ्लाई, आ, वो उनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट था, तो उनको ये पता था कि भाई मुझे करना क्या है, ठीक है, ओके आगे चलते हैं। She, so he wrote to Doctor Urquhart for ideas and came up with this stack of suggestion for experiment. Those kept Ebright busy all through high school and led a prize project in the county and international science fair. तो यहाँ पर लिख रखा है, तो उन्होंने डॉक्टर उर्कुहार्ट को लिखा कि भाई मुझे ये आइडियाज़ चाहिए, ठीक है, आ, मुझे आइडिया चाहिए। तो जो उनका रिप्लाई आया और साथ ही साथ बहुत ही अच्छे इक्विपमेंट्स भी आए, ऑब्जेक्ट्स भी आए और आइडियाज़ भी आए। तो सारा सारा दिन जो एब्राइट थे वो स्कूलिंग में इस पूरा पूरा दिन इसी में बिजी रहते थे, और जिसमें उन्होंने काउंटी और इंटरनेशनल Science फेयर्स भी जीते। जब वो एट्थ ग्रेड प्रोजेक्ट में थे तो एब्राइट ने कोशिश करी कि वो फाइंड करने की कोशिश करें ऑफ वायरल डिसीज, कि वायरल डिसीज का आ, रीजन क्या है, कॉज क्या है। वायरल क्या होता है? Of the nature cause by relating to virus और वायरसेस, ठीक है। वायर, जो वायरल डिजीज है उसका कॉज, और किल्स नियरली ऑल मोनार्क, जो एक ऐसा वायरल डिजीज जिसकी वजह से जो सारे मोनार्क कैटरपिलर हैं वो एवरी फ्यू ईयर्स, हर कुछ सालों में मर जाते हैं। तो वो वायरल डिसीज का कॉज क्या है? एब्राइट थॉट, एब्राइट को लगा कि जो डिसीज है must be carried by the beetle, एक बीटल इंसेक्ट, ठीक है, बीटल इंसेक्ट, ठीक है। He tried raising caterpillar in the presence of beetles, तो उन्होंने कोशिश करी कि वो कैटरपिलर को रेज करेंगे लेकिन बीटल्स की प्रेजेंस में, तो उनको कोई भी रिजल्ट नहीं मिला। But I went ahead and showed that I had tried experiment, this time I won. तो उन्होंने ये सोचा कि ऐसा क्या वायरल डिजीज है जिसकी वजह से हर कुछ सालों में कैटरपिलर्स जो होते हैं वो मर जाते हैं। तो उनको लग रहा था कि अगर बीटल इंसेक्ट प्रेजेंट है तो उसकी प्रेजेंस में, लेकिन उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया तो ऐसा कुछ निकला नहीं। वही उन्होंने साइंस फेयर में जाकर दिखाया कि भाई देखो मैंने तो ऐसे एक्सपेरिमेंट किया है, ऐसा कुछ नहीं हुआ, और वो जीत गए। तो यहाँ पर अल्टीमेटली ये कह रखा है। अगले साल जो साइंस फेयर के प्रोजेक्ट में वो टेस्ट कर रहे थे थ्योरी that विर्सरॉय, एक बटरफ्लाई होती है, विर्सरॉय बटरफ्लाई कॉपी करती है मोनार्क को। तो अगले साल उन्होंने इस पर क्या किया, खोज करी। अगले साल साइंस फेयर में वो टेस्ट कर रहे थे उस थ्योरी को कि कैसे विर्सरॉय बटरफ्लाई जो होती है वो कॉपी करती है मोनार्क को, व्हाट इज द रीजन। तो जो थ्योरी है वो ये थी कि विर्सरॉय लुक लाइक मोनार्क, मतलब कि विर्सरॉय बटरफ्लाई जो होती है वो मोनार्क की कॉपी क्यों करती है, मोनार्क की तरह क्यों दिखती है, क्योंकि जो मोनार्क होती है उनका जो टेस्ट होता है वो अच्छा नहीं लगता है बर्ड्स को, ठीक है। तो विर्सरॉय जो दूसरे हाथ होती हैं, दूसरे हाथ मतलब ऑन द अदर हैंड, दूसरे ही पहलू में मैं अगर मैं बोलूं, वो अच्छी लगती है टेस्ट में बर्ड्स को। सो इस वजह से जो विर्सरॉय होती है वो मोनार्क को कॉपी करती है, ठीक है, वो मोनार्क की तरह दिखती है। क्यों? क्योंकि वो नहीं चाहती कि वो किसी का डिनर बने, <laughs> सिंपल सी बात है। So the more they look like monarch the less likely they are to become the birds dinner. So that is why उन्होंने ये थ्योरी थी कि विर्सरॉय बटरफ्लाई कॉपी करती है मोनार्क की। तो थ्योरी क्या थी कि मोनार्क की कॉपी इसलिए करती है विर्सरॉय बटरफ्लाई क्योंकि वो उनका टेस्ट जो होता है वो बर्ड्स को अच्छा लगता है, ठीक है। तो इस वजह से वो मोनार्क की कॉपी करती है क्योंकि मोनार्क बटरफ्लाई बर्ड्स को टेस्ट अच्छा नहीं करती है। तो इस पर उन्होंने क्या करा, एक्सपेरिमेंट। अब क्या हुआ आगे, Ebright project was to see, Ebright का प्रोजेक्ट देखना था क्या वास्तविकता में, क्या इनफैक्ट जो बर्ड्स होती हैं वो मोनार्क को खाती हैं। तो उन्होंने फाउंड किया दैट अ स्टारलिंग, स्टारलिंग मतलब होती है एक ओल्ड वर्ल्ड सॉन्ग बर्ड होती है, गाने वाली बर्ड, ठीक है।
अल्टीमेटली आप ये मान लीजिए सॉन्ग बर्ड होती है। स्टारलिंग मतलब क्या होता है? सॉन्ग बर्ड होती है। बाकी पूरा मीनिंग आप देख सकते हैं। Would not eat ordinary bird food, it would eat all the monarch it could get. Ebright said later research by the other people showed that Viceroy probably do copy the monarch. This project was placed first in the zoology, ठीक है, जीव विज्ञान division and third overall in the county science fair. तो उन्होंने ये दिखाना था, यही थ्योरी को दिखाना था, लेकिन उनको बहुत ही ज़्यादा एक, हम ये कह सकते हैं, एक अलग, हम बोले, अ, अलग चीज़ पता चली, एक ही एक जो स्टार्लिंग बर्ड होती है ना, सॉन्ग बर्ड होती है, वो ऑर्डिनरी बर्ड फूड नहीं खाती है, मतलब कि विरसरॉय नहीं खा, मतलब कि विरसरॉय नहीं खाती है, बल्कि वो मोनार्क बर्ड खाती है, ठीक है, वो मोनार्क बर्ड खाती है। तो ये सारा एक्सपेरिमेंट उन्होंने सो-, अ, दिखाया और जूलॉजी में, और उनको हम ये कह सकते हैं third overall county science fair में अवार्ड मिला और फर्स्ट डिवीजन उनको zoology division, first in the zoology division मिला और third overall county science fair में मिला। इन द सेकेंड ईयर, जब वो सेकेंड ईयर में हुए हाई स्कूल में, Richard Ebright began the research that lead to the discovery of unknown insect hormone. तो उन्होंने क्या करा, discovery of an unknown insect hormone पे उन्होंने रिसर्च करी। Indirectly it it also led to his new theory on the life of cells. तो अल्टीमेटली एक नई थ्योरी आई कि जिंदगी कैसी होती है सेल्स की। The question he try to answer was simple. The question जो था वो बहुत ही ज्यादा सिंपल था, ठीक है। What is the purpose of the 12 tiny gold spot on the monarch pupa. तो क्वेश्चन ये था कि जब मोनार्क का प्यूपा होता है, मोनार्क जब प्यूपा स्टेज में होती है तो उस पर 12 कलर के गोल्डन स्पॉट्स होते हैं, ठीक है। तो उसका क्या रीजन है, what is the reason behind it. Everyone assumed, सबने अज्यूम किया जो स्पॉट्स थे, जो स्पॉट थे या हम ये कहें जो धब्बे थे वो एक ऑर्नामेंटल थे, मतलब कि जस्ट एक दिखावटी, एक सुंदरता को दर्शाने के लिए थे, एब्राइट सेड। लेकिन जो डॉक्टर उर्कुहार्ट थे उनको ये बिलीव नहीं था, ठीक है। और Ebright said, Uh, but Doctor Urquhart didn't believe it. ठीक है, to find the answer, Ebright and another excellent science student first had to build a device that showed that spots were producing a hormone necessary for the butterfly full development. तो जा-, जो हमारे एब्राइट हैं और साथ ही साथ जो इंटेलिजेंट साइंस स्टूडेंट थे और एक्सीलेंट, uh, साइंस स्टूडेंट थे, उन्होंने एक डिवाइस बनानी थी उनको सबसे पहले, जिसमें ये दिखाना था कि देखो भाई जो प्यूपा होता है मोनार्क का, अ, उस पे जो 12 स्पॉट्स ऑफ डेवलपमेंट हैं, 12 स्पॉट्स हैं वो है डेवलपमेंट के, एक मोनार्क बटरफ्लाई को डेवलप करने के लिए फुली, ठीक है। तो इट वाज नेसेसरी, ठीक है, लेकिन ये ऑर्नामेंटल पर्पस के लिए नहीं थे।
This project won Ebright first place in the county fair. ये जो हम ये कह सकते हैं प्रोजेक्ट जो था एब्राइट का फर्स्ट प्लेस काउंटी फेयर में हुआ और entry into the international science and engineering fair. ठीक है, there he won third place for zoology, वहां पर उन्होंने थर्ड प्लेस, आ, जीता जूलॉजी में। He also get a chance to work during the summer at the entomology laboratory. Entomology laboratory का मतलब क्या होता है? कीट विज्ञान, कीट विज्ञान प्रयोगशाला। ठीक है, तो यहाँ पर ये बोला गया है। उसके बाद उनको थर्ड प्लेस जूलॉजी में मिला, फिर उसके बाद उनको एक चांस मिला एंटोमोलॉजी लेबोरेटरी में काम करने का, ठीक है, of the Walter Reed Army Institute of Research में। आगे चलते हैं। As a high school junior, जैसे कि high school junior Richard Ebright continued his advance experiment, तो उन्होंने अपने एडवांस एक्सपेरिमेंट को कंटिन्यू रखा मोनार्क प्यूपा पे, और उस साल उसके, उनके प्रोजेक्ट में उनको पहला पोजीशन मिला इंटरनेशनल साइंस फेयर में, और gave him another chance to work in the army laboratory during the summer. तो उसकी वजह से उनको दूसरा मौका भी मिला आर्मी लेबोरेटरी में काम करने का, ठीक है, समर टाइम में। आगे चलते हैं हम। इन हिज सीनियर ईयर, जब वो सीनियर ईयर में थे, he went a step further, वो थोड़ी सी और अपनी रिसर्च में आगे बढ़े। He grew cells from the monarch wing in the culture and showed that the cells would divide and develop into a normal butterfly wing scales only if they fed the hormone from the gold spot. तो आगे जाके उन्होंने और रिसर्च करके बोला, क्या बोला, ही ग्रू, उन्होंने सेल्स को ग्रो करा, ठीक है, मोनार्क के विंग से कल्चर में, और उसके बाद उन्होंने ये दिखाया कि कैसे जो सेल्स होते हैं वो डिवाइड होंगे और डेवलप होंगे नॉर्मल विंग्स में, ओनली if अगर उस हार्मोन से जो जनरेट करता है वो गोल्ड स्पॉट प्यूपा पे, ठीक है। That project won the first place in zoology at the international science fair. और उसके बाद उन्होंने अपना समर, अ, कैसे व्यतीत किया आफ्टर ग्रेजुएशन, काम कर कर आर्मी लेबोरेटरी में and the laboratory of the US department of agriculture में। फिर अगले फॉलोइंग समर, मतलब कि, अ, after the freshman year at Harvard University, Ebright went back to the laboratory, वो वापस लेबोरेटरी में गए of the department of agriculture and did more work on the hormone. फिर उन्होंने और ज्यादा काम किया हार्मोन पे of the gold spot. Using the laboratory sophisticated instrument he was able to identify the hormone chemical structure. अब यूजिंग कैसे एडवांस्ड, uh, इंस्ट्रूमेंट, uh, लेबोरेटरी के, तो उन, वो आइडेंटिफाई कर पा रहे थे हार्मोन का केमिकल स्ट्रक्चर। भाई मैं इसको english में बता रही हूँ, केमिकल स्ट्रक्चर हार्मोन का वो आइडेंटिफाई कर पाए थे। दीक्षा मैम आप आके अगली बारी और डिटेल में बता देना, <laughs> ठीक है, आगे चलते हैं। तो a year and a half later during his junior year Ebright got the idea. तो and year and a half year, ठीक है, ड्यूरिंग हिज जूनियर ईयर, तो एक डेढ़ साल, Ebright got the idea, Ebright को आइडिया मिला
For his new theory about cell life, नई थ्योरी सेल लाइफ के बारे में। It came while he was looking at X-ray photo. अब वो कैसे आया? जब वो एक्सरे फोटोज को देख रहे थे, केमिकल, केमिकल स्ट्रक्चर जो क्रिएट करता है एक हार्मोन, ठीक है। When he saw those photos, जब उन्होंने उन फोटो को देखा तो एब्राइट डिडंट शाउट और इवन आई गॉट इट, मतलब कि उन्होंने एक इंटरजेक्शन का यूज नहीं किया, अरे यार ये क्या हो गया, ये तो मैंने पा ही लिया। बट ही बिलीव, लेकिन उनको एक यकीन हुआ उन फोटोज को देखकर, अलॉन्ग विद हिज फाइंडिंग, अपनी खोज के साथ, about insect hormone, insect hormone का, the photos gave him the answer. जो वो फोटो थी ना इंसेक्ट हार्मोन की, ठीक है, जब वो उसमें खोज कर रहे थे, आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे थे, तो उस फोटो से उनको एक आंसर मिला था जो वर्ल्ड की one of the biology puzzles थी कि कैसे जो सेल होते हैं वो रीड करते हैं ब्लूप्रिंट, ब्लूप्रिंट्स डीएनए के। ओके, आगे चलते हैं। डीएनए क्या होता है? It is a substance in the nucleus of a cell that control heredity. आगे it determines the form and function of a cell. The DNA is the blueprint of for life. तो डीएनए क्या होता है? ब्लूप्रिंट होता है लाइफ का। तो भाई ये एक साइंटिफिक टर्म है। डीएनए एक सब्सटेंस होता है न्यूक्लियस ऑफ अ सेल, ठीक है, दैट कंट्रोल हेरिडिटी। हेरिडिटी क्या होता है? The passing of, uh, on physical और mental characteristic generally from generation to generation in English terms, ठीक है। ये डिटरमाइन करता है फॉर्म को और फंक्शन को जो सेल का होता है। दस हम ये कह सकते हैं डीएनए क्या होता है? एक ब्लूप्रिंट होता है जिंदगी का, ठीक है। Okay, Ebright and his college roommate James R. Wong worked all the night drawing pictures and constructing plastic model of molecules to show how it would happen. तो वो पूरी रात इसी में लगे रहे कि कैसे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको दिखाए, ठीक है, उनके स्ट्रक्चर्स को बनाना। Together they later wrote the paper that explained the theory. इकट्ठे मिलकर उन्होंने एक पेपर लिखा जो उस थ्योरी को एक्सप्लेन कर रहे थे। ओके, आगे। Surprising, no one who knew him, surprising हैरानी की बात है, uh, no one who knew him, ज-, uh, कोई भी, uh, no one who knew him, Richard Ebright graduated from Harvard with highest honor. ठीक है, second in the class of, of 1510, Ebright went to become a graduate student researcher at Harvard Medical School. There he began doing experiment to test his theory. Surprising, अगर कोई नहीं जानता उनको, तो रिचर्ड एब्राइट ग्रेजुएटेड हैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से विद द हाईएस्ट ऑनर और सेकंड थे क्लास में जहां पर स्ट्रेंथ थी स्टूडेंट्स की 1510। एब्राइट आगे जाकर ग्रेजुएट स्टूडेंट रिसर्चर बने हार्वर्ड मेडिकल स्कूल में और वहां पर उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स करना शुरू कर दिया अपनी थ्योरी को टेस्ट करने के लिए। ठीक है, if the theory proves correct, अगर जो थ्योरी है वो करेक्ट प्रूव हुई, it will Be a big step toward the understanding the process of life. तो एक बहुत बड़ा कदम होगा लाइफ के प्रोसेस को समझने के लिए। It might also lead to a new ideas, एक हम ये कह सकते हैं ये नए आइडियाज को उत्पन्न करने के लिए, for preventing some type of cancer, cancer को प्रिवेंट करने के लिए या अदर डिजीजेस के लिए भी। All of this is possible, ये सिर्फ पॉसिबल है और because Ebright scientific curiosity, Ebright की साइंटिफिक क्यूरियोसिटी की वजह से, ठीक है। His high school research into the purpose for the spots on the monarch pupa eventually lead him to the theory about the cell. तो हम ये अल्टीमेटली कहते हैं कि जो उनकी क्यूरियोसिटी थी कि मोनार्क के प्यूपा पे गोल्ड स्पॉट क्यों होते हैं, इवेंचुअली सेल्स वर्किंग में काम आया, सेल्स, uh, वर्किंग के डेवलपमेंट में उनको काम आया, और ऐसे ही करके हम ये कह सकते हैं उनकी जर्नी स्टार्ट हो गई, ठीक है। आगे Richard Ebright has been interested in science since he first began collecting butterfly. तो हमें ये पता ही है कि रिचर्ड एब्राइट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे साइंस में जब उन्होंने शुरू की थी कलेक्टिंग बटरफ्लाइज को, ठीक है, but not so deeply that he hasn't time for each other, for other interest. मतलब कि उन्हें साइंस में इंटरेस्ट था बचपन से ही, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि खाली वो उसी पर करते थे और सिर्फ साइंस के पीछे पड़े रहते थे, बाकी क्यूरियोसिटी गई भाड़ में, ऐसा नहीं था। मतलब कि उनको और किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं था, ऐसा भी नहीं था। Ebright also became a champion debater, वो चैंपियन डिबेटर भी बने, ठीक है, अ पब्लिश स्पीकर भी बने और साथ ही साथ गुड कैनोइस्ट भी बने और an all round outdoor person भी बने। तो मीनिंग्स ब्रैकेट में लिखे हुए हैं, ठीक है। वो एक चैंपियन डिबेटर भी बने, पब्लिक स्पीकर भी बने, कैनोइस्ट भी बने और हम यहाँ पर ये कह सकते हैं आउटडोर पर्सन भी बने। He is also an expert photographer, वो एक्सपर्ट फोटोग्राफर भी बने, particularly of nature and scientific exhibits. तो हम ये कहेंगे पर्टिकुलरली नेचर और साइंस को, बैकग्राउंड को ध्यान रखते हुए, तो वो बहुत ही अच्छे फोटोग्राफर भी बन गए, ठीक है। आगे चलते हैं। In high school, high school में Richard Ebright was a straight A student, मतलब ए स्टूडेंट मतलब इससे कम तो नंबर हमारे आएँगे ही नहीं, बिकॉज लर्निंग वाज ईजी, क्योंकि उनके लिए लर्निंग बहुत आसान थी, मतलब उन्हें पढ़ाई में इंटरेस्ट था। He turn lot of his energy toward debating and Model United Nations Club. तो यहाँ पर ये लिख रखा है कि उनके लिए पढ़ाई लिखाई बहुत आसान थी, लेकिन उन्हें ज़्यादा टाइम वो अपना फोकस करते थे डिबेट करने में, बातचीत करने में। He also found someone to admire, उनको, अम, एक टीचर मिला जिनको देखकर वो बहुत ज़्यादा एडमायर करते थे और उनका नाम था रिचर्ड ए वेरर, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, हिज सोशल स्टडीज टीचर, अब वो उनके सोशल स्टडी टीचर थे, ठीक है, जो उनको बहुत, आ, बहुत ज़्यादा, मतलब उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद थे, रिचर्ड को बहुत ज़्यादा पसंद थे, ठीक है। And advice to both clubs, Mister Wearer was a perfect person for me then, he open my mind to new ideas and bright side. देखिए अल्टीमेटली आपकी लाइफ में कोई ना कोई टीचर आता है जो आप बहुत ज़्यादा जिससे एडमायर हो जाते हो और उस पर्सन को देखते ही आप चाहते हो कि आप कुछ ना कुछ अच्छा करें उस सामने वाले को प्राउड फील कराने के लिए, ठीक है, और साथ ही साथ वो जो एडवाइस, जो सजेशन सामने वाला देता है उसको आप ध्यान में रखते हो और अपना काम करते रहते हो। तो यहाँ पर उनके लिए मिस्टर वेयरर, उनके सोशल साइंस टीचर जो थे ना, वो बहुत ज्यादा परफेक्ट पर्सन थे। Richard would always give that extra effort, Mr. Wearer said. What pleased me was here, here was the person who put in 3 or 4 hours at night doing debate research beside doing all research with butterfly and the other interest. तो वो यहाँ पर कहते हैं सबसे ज़्यादा जो मुझे बहुत ही ज़्यादा प्लीज लगता था, फैसिनेटिंग लगता था, वो ये था कि 3-4 घंटे वो डिबेट्स में पूरी रात बिता देते थे और साइड बाय साइड अपनी जो रिसर्च थी बटरफ्लाइज को लेकर, अदर, अ, जो भी उनका इंटरेस्ट था उन पर वो रिसर्च करते रहते थे। आगे रिचर्ड वॉज कॉम्पिटेटिव। रिचर्ड क्या थे? एक कॉम्पिटेटिव स्पिरिट थी, मिस्टर वेयरर कहते हैं, but not in a bad sense, लेकिन वो कहते हैं बैड सेंस में नहीं। ही एक्सप्लेन्ड, वो एक्सप्लेन करते हैं, Richard wasn't interested in winning और विनिंग for a winning sake और winning to get the prize, rather he was winning, uh, because he wanted to do the best job he could for the right reason, he want to be the best. अब यहाँ पे ना हमारे को भी ये टीचर बहुत अच्छी सलाह दे रहे हैं, और जो मैं हमेशा भी कहती हूँ कि देखिए कभी भी ना खुद को कंपेयर सिर्फ अपने आप से करें, किसी और से नहीं करें। क्यों? क्योंकि हमें ये जानना होता है कि हमने कितना अच्छा किया। तो यहाँ पर रिचर्ड एब्राइट जो थे वो जीतना इस वजह से नहीं चाहते थे क्योंकि उन्हें स-, किसी और को हराना था, वो जीतना इसलिए चाहते थे क्योंकि वो जो भी करते थे उसमें 100% देते थे अपना। ठीक है, वो चाहते थे कि मैं कुछ भी करूं अपना बेस्ट दूं, इसलिए वो जीतते थे। सामने वाले को हराने के लिए जीतना नहीं है, ये हमारा गोल ही नहीं होना चाहिए। मैं यहाँ पर ये कहूँ कि हमारा मोटिव ही नहीं होना चाहिए लाइफ में। सामने वाले को हराने के लिए कभी मेहनत मत करिए, अपने आप को जिताने के लिए मेहनत करिए। क्या मतलब? अपने आप को बेहतर बनाना है। अपने आप को बेहतर आप तभी बनाओगे जब आप 100% करोगे। तो रिचर्ड एब्राइट हमेशा जीतते क्यों थे? क्योंकि वो चाहते थे कि मैं कुछ भी करूं बेस्ट दूं, इसलिए उनको जीतना है। उनके पास एक्सक्यूजेस नहीं है और हमारे पास एक्सक्यूजेस की कमी नहीं है। ठीक है, आगे चलें। Okay, and that is one of the ingredient, और वो कहते हैं it is one of the ingredient in making of a scientist. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Start with the first rate mind. सबसे पहले आपका माइंडसेट बहुत अच्छा होना चाहिए, उसके अंदर क्यूरियोसिटी होनी चाहिए और उसके अंदर इच्छा होनी चाहिए जीतने की। These are the three ingredient. पहली बात स्ट्रेट फॉरवर्ड माइंड, साथ ही साथ curiosity, and third your willing. आपकी इच्छा तो होनी चाहिए जीतने की, काम करने के लिए नहीं करना है, अपना बेस्ट करने के लिए काम करना है।
है ना। तो Ebright has these qualities. From the time the book The Travel of Monarch X opened the world of science to him, Richard Ebright has never lost his scientific curiosity. चाहे उन्होंने बहुत ज़्यादा प्राइजेस जीते, बट स्टिल उन्होंने कभी भी, हम ये कह सकते हैं क्या, अपनी क्यूरियोसिटी नहीं खोई। हमेशा क्यों करिए, कुछ भी हो रहा है क्यों हो रहा है, समझ आ रहा है हमें क्यों आ रहा है, समझ नहीं आ रहा है तो क्यों नहीं आ रहा है। तो इसी के साथ हमारा हम ये कह सकते हैं कि चैप्टर खत्म हो जाता है। मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर आई हूँ, एनसीईआरटी तो हम कर चुके हैं, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर में पहला होता है हमारा कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है, पाँच क्वेश्चंस। तो so he did and did ever, beginning in the kindergarten, Ebright collected butterfly with the same determination that has marked all his activity. What does he did in the extract? So he did and did he ever, क्या ही डिड क्या है, ठीक है। The answer is he did refer to the Richard Ebright of collecting various things, ठीक है। आगे what else did he collect other than butterfly? Butterfly के अलावा वो क्या-क्या कलेक्ट करते थे? फॉसिल्स को, कॉइन को, रॉक्स को, बटरफ्लाइज के अलावा। थर्ड आगे है find the word in extract which means resolution. देखिए यहाँ पर ना एक चीज समझे, यहाँ पर find the word from the extract की जगह आपको सिनोनिम भी बोला जा सकता है कि find the synonym of this and this, ठीक है। तो इसका तो मतलब डिटर्मिनेशन है, हमें पता ही है। What is the opposite of beginning? Opposite की जगह यहाँ पर एक वर्ड आ सकता है थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए, दैट इज एंटोनिम। तो बिगनिंग का हम क्या बोलेंगे? एंडिंग, ठीक है। Question 2, okay, the making of a scientist, छुप गया था तो मैं मैं ही लिख देती हूँ, तुम पूछो तो, ठीक है। Question 2, he would catch a female monarch, take eggs and raise them in his basement through their life cycle. Who is he? He कौन है? Ebright, ठीक है। What does he raise? Why does he raise butterfly? क्यों करता था वो बटरफ्लाई को रेज? ताकि वो माइग्रेशन पैटर्न समझ पाए, ठीक है। आगे हो गया find the synonym of the word rear from the extract given above. Rear का सिनोनिम क्या हो गया? रेज करना, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कहेंगे? What is a part of speech? Part of speech is them. Them क्या होता है? प्रोनाउन होता है, ठीक है। दे का देम किसमें हो गया? ऑब्जेक्टिव केस में। क्लियर हो गया। आगे चल लेते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर। It was really a sad feeling to sit there and got and not get anything while everybody else won something. तो यहाँ पर लिख रखा है क्या? It was really a sad feeling, बहुत ही सैड फीलिंग थी, and not get anything while everybody else had won something. Who is the speaker of the above line? Speaker कौन है अबव लाइंस में? तो हम बोलेंगे रिचर्ड एब्राइट है स्पीकर अबव लाइंस में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, Where he was compete, where was he competing at, कहाँ पर कम्पीट कर रहे थे वो? तो हम बोलेंगे he was competed at county science fair में कर रहे थे। अगला हमारा क्वेश्चन आ गया, find a word from an extract which is the opposite of nobody. Nobody का ऑपोजिट होता है एवरीबॉडी। नोबडी का ऑपोजिट क्या है? एवरीबॉडी। ठीक है, तो अगला हमारे को बोल रखा है सैड का कोई भी सिनोनिम बताइए। तो आप यहाँ पर सैड का मैंने यहाँ पर बोला है ग्लूमी, आप बाकी सिनोनिम कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन 3 के बाद क्वेश्चन नंबर 4 CBSE 2012, if the theory proves correct, अगर थ्योरी करेक्ट प्रूव हुई, it will be the big step towards understanding the process of life. Theory किसकी थी बताइए? थ्योरी थी कि कैसे जो सेल्स होते हैं वो रीड करते हैं डीएनए को। ओके, अगला क्या है, हु प्रपोज द थ्योरी, किसने प्रपोज करी थी थ्योरी को? वो बाय रिचर्ड एब्राइट और उसके फ्रेंड जेम्स आर वोंग। ठीक है, आगे चल लेते हैं। Which part of life, life क्या है? लाइफ है हमारा noun. Synonym of correct, correct का आप बोल सकते हो राइट एक सिनोनिम होता है। तो ये थे हमारे एक्सट्रैक्ट बेस्ड। अब हमारे थोड़े previous year text based question भी आ गए। Why did viceroy butterfly copy monarch, ये तो हमारे कॉम्प्रिहेंशन थे ना, तो यहाँ तक हमारे कॉम्प्रिहेंशन हो गए हैं। दो चार हम क्या कर लेते हैं, टेक्स्ट बेस्ड भी कर लेते हैं। Why did viceroy butterfly copy monarch, तो विसरॉय बटरफ्लाई जो होती है वो मोनार्क को कॉपी करती है क्योंकि जो मोनार्क होते हैं वो अच्छा टेस्ट नहीं करते हैं बर्ड को। ठीक है, तो विसरॉय बटरफ्लाई जो होती है दूसरे हाथ हम ये कह सकते हैं टेस्ट अच्छा करती है। तो हम ये कह सकते हैं more they look similar to monarch the less likely they are to become birds prey, thus they protect themselves. आगे चलते हैं। Question 2, why did Richard Ebright give up tagging butterfly? उन्होंने गिव अप क्यों कर दिया था बटरफ्लाई को टैग करना? तो Richard Ebright lost interest in tagging butterfly क्योंकि वो बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग था और यू कैन से टेडियस। ठीक है, and there was not much feedback, और साथ ही साथ ही could recapture only 2 butterflies in all time he did, मतलब दो ही बटरफ्लाई वापस टैगिंग वाली मिली थी और वो भी ज्यादा दूर नहीं थी, 75 माइल्स उनके घर से केवल और केवल दूर थी। ठीक है, third, what are the ingredients in making of a scientist, very very important and value based, दोनों पे मैच करेगा ये क्वेश्चन। जो ऑथर है उन्होंने एग्जाम्पल दिया था रिचर्ड एब्राइट की लाइफ का, जिसमें ये इंग्रेडिएंट दिखाए थे साइंटिस्ट के। तो start with the first rated mind, second add curiosity in it, third mix with the will to win the win for the right reason. Will, will क्या है? जीतना राइट रीजंस के लिए। Fourth question, what was the common belief about the 12 tiny gold spot on monarch pupa? Common belief क्या था? ऑर्नामेंटल पर्पस के लिए है। एक्चुअल पर्पस क्या था? वो एक हार्मोन जनरेट करती हैं फॉर द डेवलपमेंट, है ना। तो
The, uh, these 12 tiny gold spots were believed that they are only for ornamental purpose. Actual purpose क्या था? Tiny gold spot is a produce a hormone necessary for butterfly to will development. ठीक है, full development. Fine. Fifth question, last question. But there were one thing I could do, collect things. What collection did Ebright make? तो जहां वो रहते थे वो क्या कर सकते थे, चीज़ों को कलेक्ट करते थे। और उन्होंने क्या क्या करी? Where did he start making collection? कहाँ, व्हेन, व्हेन मतलब कब, ठीक है, कब उन्होंने चीज़ों को कलेक्ट करना शुरू किया, ठीक है। Ebright began collecting butterfly, rock, fossil, coin. उन्होंने शुरू करा था जब वो एक किंडरगार्टन में थे। He collected with the same determination that he had marked all his activities. तो उन्होंने कलेक्शन शुरू किया था जब वो केजी में थे और बिल्कुल हर एक्टिविटी में सेम डिटर्मिनेशन था, ठीक है। तो होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। अगर डाउट है, परेशानी है तो बता दीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक कौन सी वीडियो पे चाहिए, मतलब नेक्स्ट वीडियो <laughs> कौन से टॉपिक पे चाहिए। एक्टिव पैसिव ज़्यादा ही यूज़ कर रही हूँ मैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर चाहिए प्लीज़ बता दीजिएगा। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और होप आपको ये चैप्टर अच्छी तरह समझ में आ गया। और मैं चलती हूँ, bye bye, take care.
Hello everyone, welcome to science and fun. फटाफट से आ जाओ यार एंड कमेंट कर दीजिए ताकि मुझे पता चल जाए भाई आप सब आ गए हैं। Hello everyone, welcome to science and fun. जल्दी जल्दी कमेंट करिए ताकि मुझे पता चल जाए भाई कौन कौन आया कौन कौन नहीं आया। हाय अंकुर, कैसे हो आप? हेलो एवरीवन। चलिए तो आज हम करने वाले हैं मैडम राइड्स द बस, ठीक है। ये बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है और अगर अभी तक आपने एक बार भी नहीं पढ़ा तो यार ये बहुत गलत बात है, क्योंकि मैंने इसको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया था। तो किसने ये पहले चैप्टर मेरे से पढ़ लिया है, फटाफट से रिप्लाई करो। हाय जहरा, हाय हर्ष, फटाफट से आइए बेटा। पाँच से छः बजे वाली जो क्लास थी उसका टाइम शिफ्ट किया है तीन से चार बजे। ओके, सत श्री अकाल जी, कैसे हो हर्ष जी, बहुत दिनों बाद दिख रहे हो। चलो हाँ जी, अक्षत जी हेलो हेलो बेटा। चलिए, I am looking good, thank you so much. चलिए ओके, पढ़ रखा है, चलो तो हमें सिर्फ क्या करना है, इसकी समरी टाइप देखनी है और स्लाइड्स अगर मैं आपको कहूँ तो अवेलेबल होंगी आपके पास पहले ही, और अगर अभी तक नहीं अवेलेबल है तो इसके बाद आपको मिल जाएंगी, ठीक है। हाँ जी, I already read this chapter, या वेरी गुड कुणाल मिश्रा। तो थोड़ा बहुत प्रैक्टिकली कर लेते हैं हम, ठीक है। आ, हम ये कह सकते हैं कि थोड़े मेन पॉइंट्स को रिवाइज कर लेते हैं, तब हम वाइंड अप कर देंगे इसको। ओके,
हाय अकर्मा, ओके। तो सबसे पहले जो ऑथर हैं उनका नाम क्या है? वली कनन, ठीक है। वो एक तमिल राइटर थे, जर्नलिस्ट और translator. So you don't have to remember the name of the author. My name is Rubena Talwar. चलिए आगे चलिए। तो यहाँ पर हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अब देखिए एक बारी तो आप चैप्टर पढ़ चुके हैं, है ना। किन किन्हों ने नहीं पढ़ा है आप, अ, यूट्यूब चैनल पर भी रिकॉर्डेड फॉर्म में देख सकते हैं। और जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो क्या करेंगे, मैं समरी टाइप आपको बता रही हूँ विद कीवर्ड्स की जो हमारे लॉन्ग आंसर शॉर्ट आंसर्स में काम आएँगे, ठीक है। ओके ठीक है बे-, हर्ष बेटा जी फाइव टू सिक्स वाली जो क्लास थी वही तीन से चार बजे हुई है, ओके। तो पाँच से छह क्लास नहीं होगी आपकी। हाँ जी, तो सबसे पहले एक लड़की है जिसका नाम है वली अमय, ठीक है। उसे शॉर्ट में प्यार से सब वली बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमारी क्लास में हर्ष है तो हर्ष को मैं हर्षु बोल रही हूँ, हाँ, आदित्य को आदि बोल रही हूँ, तो ये क्या हो गया, प्यार से नाम बोलने वाला। ग्रामर की क्लास कब होगी बेटा जी? देखिए पहले मैं आपको चैप्टर्स कराऊँगी, उसके बाद पोम्स कराऊँगी सारी, देन मैं आपके लिए ग्रामर लेकर आऊँगी, फिर सेकंड बुक को स्टार्ट करेंगे, फिर राइटिंग और ग्रामर करेंगे। तो एग्जाम से पहले आपका सब कुछ कवर अप हो जाएगा, ओके। हाँ अंकुर, बिल्कुल बेटा बिल्कुल। तो यहाँ पर लिख रखा है कि लड़की है जिसका नाम है वली और वो कितने साल की है, एट इयर्स ओल्ड है। देखिए जिसको मैं आपको सर्कल करा रही हूँ, that are keywords, okay, you have to remember these keywords. Hi Kunal Mehra, welcome to science and fun, thank you for coming in my class. अगर आप नए हो तो अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए, ओके। तो यहाँ पर एक लड़की है जिसका नाम है वली, वो आठ साल की लड़की है, बहुत ही ज्यादा क्यूरियस है चीजों को लेकर। उसका फेवरेट पास टाइम क्या है, इस पे हमेशा एग्जाम में टू टू थ्री मार्क्स के क्वेश्चन बने हैं, ठीक है। तो वली का फेवरेट पास टाइम क्या है, वो स्टैंड हो, ख-, मतलब खड़ी हो जाती है डोरवे पर, ठीक है, अप-, अपने घर के, और क्या देखती है कि क्या हैपनिंग हो रहा है स्ट्रीट आउटसाइड। अब listen to me very very carefully. यहाँ पर वली का फेवरेट पास टाइम क्या है, that she was standing on the doorway of the house and watching the happening in the street. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, okay. There were no playmates. अब वो यहाँ पर क्वेश्चन ये भी बनता है कि वो डोरवे पे ही क्यों खड़ी होती है, why she is not playing with the other children.
Okay, so यहाँ पर आपको बताना है that she is not playing with the other children because यहाँ पर there is no playmates of her own age. So that is why she is standing on the doorway and watching what is happening outside. Okay, तो यहाँ पर आपको ये चीजें बोलनी है। There were no playmates of her own age on the street and this was about all she had to do. अब देखिए ये पहला पैराग्राफ है आपकी आपके चैप्टर का और पहले पैराग्राफ से ही दो से तीन नंबर के क्वेश्चन बन रहे हैं। ओके, चलें आगे। और बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत ही प्यारा चैप्टर है, बहुत ज्यादा स्कोरिंग चैप्टर है। हाय शुभ, अब प्लीज पढ़ाई पे कंसंट्रेट कर, बटरिंग मत करियो मुझे। आगे चलो। बट फॉर वली, लेकिन वली के लिए फ्रंट डोर वे पे खड़ा होना, अब क्वेश्चन यहाँ पर ट्रू या फॉल्स में भी बन सकता है या क्वेश्चन यहाँ पर वन मार्क में भी बन सकता है। वली खुश थी कि उसके लिए कोई प्लेमेट्स नहीं थे या उसकी अपनी एज के दोस्त नहीं थे, हाँ या ना बोलो कुणाल। हाँ, तो यहाँ पर हम ये बोलेंगे कि she was happy, वो बहुत ज़्यादा खुश रहती थी, बहुत ज़्यादा इंजॉयबल तरीके से हम ये कह सकते हैं कि वो अपने टाइम को व्यतीत करती थी। ठीक है, उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद था क्या डोरवे पे खड़ा होना। It was as equals to the elaborated games जो बाकी बच्चे खेला करते थे। ठीक है, तो दो पैराग्राफ में से मैंने तीन क्वेश्चन बनाकर आपको दिखा दिया। Hi Veeru, after a long time, कैसे हो? आगे चलें। अब थर्ड पैराग्राफ में से क्वेश्चन कैसे बन सकता है? The most fascinating things, the most fascinating thing of all was the bus that traveled between her village and the nearest town. So what was the most fascinating thing for Wali? The most fascinating thing for Wali was the bus that ride from her own village to the nearby town. तो ये सबसे ज्यादा हम ये कह सकते हैं कि आंसर बन सकता है। और जो बस थी उसका रूट के बारे में भी हम ये कह सकते हैं detailed, elaborated means detailed one. Okay, तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन दो से तीन नंबर का बन सकता है कि जो बस का रूट को थोड़ा सा इलेबोरेट कर दीजिए। What was the bus journey, tell me about the bus journey. हाँ, क्वेश्चन थ्री वाला मैं बता दूँगी गौरव, वेट। सैंपल पेपर भी हो जाएँगे, पहले पूरा एक बार क्रैश कोर्स कंप्लीट तो कराने दो, सैंपल पेपर हर चीज हो जाएगी, don't worry. Okay, it passed through her street each hour, once going to the town and once coming back. At the sight of the bus filled each time with a new set of passenger was the source of unending joy for Wali.
इस पर क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आया था, what was the unending joy for Valli. दो नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिख सकता है, तो इस पैराग्राफ में से भी हमारा टू मार्क्स का क्वेश्चन बन गया। स्लाइड्स आपको मिल जाएंगी, don't worry about the same. ये कीवर्ड्स है। तो अनएंडिंग जॉय फॉर वली क्या था? अनएंडिंग जॉय जो वली के लिए ये था, जब भी वो बस को देखती थी कि बस जाती है टाउन की ओर, फिर बस टाउन से वापस आती है, every time there are new set of passengers और नए नए फेसेस को देखकर she filled with joy. Veeru ji please एक बार CBSE की साइट पर जाकर सिलेबस देखिए, वो चैप्टर है, ठीक है, ओके। बिना सिलेबस के मैं यहाँ पर कुछ नहीं कराऊंगी, मे बी आपका बोर्ड चेंज हो सकता है, लेकिन ये जो कोर्स है वो CBSE के सिलेबस से है, आप जाकर देखिए। जो चैप्टर्स करा रही हूँ वो CBSE में आ रहे होंगे। ओके, आगे चलिए। Day after day she watched the bus and gradually a tiny wish crept into her head and that grew there. She wanted to ride on that bus even if it just once. अब यहाँ पर क्वेश्चन आ जाता है कि what was the tiny wish that crept into Valli's head? ये क्वेश्चन यहाँ पर बनता है टू मार्क्स का कि what was the tiny wish crept into Valli's head. हाँ, यूपी बोर्ड में नहीं होगा वीरू, बट ये CBSE ओरिएंटेड है, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ पर हम ये बोलेंगे कि क्या टाइनी विश आ गई थी जब वो बस को देखती थी। मैं बता रही हूँ आंसर आपको इसका, ठीक है। जब वो बस को देखती थी कि जब बस आती है, नए सेट ऑफ पैसेंजर्स होते हैं, तो एक टाइनी विश, एक एनग्रॉस्ड हम ये कह सकते हैं उसके अंदर हो गई कि भाई उसे भी एक बस राइड करनी है। तो what was the tiny wish crept into Valli's head? अगर वन मार्क का क्वेश्चन आ रहा है then you have to write a bus journey. अगर टू मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है तो थोड़ा सा इसे इलेबोरेट कर देना, बस, और कुछ नहीं करना। क्लियर ये वाला भी पैराग्राफ? चलिए जी आगे। अब द विश बिकेम, अब यहाँ पर भी क्वेश्चन टू मार्क्स का बन सकता है। टू मार्क्स का क्वेश्चन कैसे बनेगा कि विश जो वली की थी वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों होती गई, why the Valli tiny wish, हम यहाँ पर ये क्वेश्चन बना सकते हैं, why Valli's tiny wish converted into a big desire. तो टू मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ भी बनेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर बोलेंगे this wish became stronger and stronger was an overwhelming desire. कैसे हुआ अब यहाँ पर देखेंगे। Valli would stare wistfully at the people who got on or off the bus when it stopped at the street corner. So Valli was continuously seeing the passenger that were coming in the bus and that was coming out of the bus. So she was just watching the, हम ये कह सकते हैं passengers. अरिहंत बहुत लेट आए हो, बहुत ज्यादा लेट आए हो।
आगे चलते हैं। तो उनके जो फेस थे would kindle in her longings, dreams and hope. तो यहाँ पर हम बोलेंगे how the Valli dream converted into the big desire. तो you will say कि बेटा यहाँ पर कि जब भी वली पैसेंजर्स को देखा करती थी तो हर टाइम एक नए सेट ऑफ पैसेंजर्स होते थे, तो उनका जो फेस होता था, अपीयर होता था, वो बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव होता था। सो इस वजह से उनकी जो लॉन्ग, इस वजह से जो उसकी विश थी वो एक बड़े डिजायर में कन्वर्ट हो गई। ठीक है, क्लियर हो गया? किसी को प्रॉब्लम आ रही है? उसके बाद if one of her friend happened to ride the bus and try to describe the sight of her town, Valli would be too jealous to listen and would shout in English, proud, proud. Neither she nor her friend really understood the meaning of the word, but they used it often a slang expression of disapproval. यहाँ पर बोल रखा है कि जब भी वली की कोई फ्रेंड बस राइड कर कर आती थी तो वली बहुत ही ज्यादा जेलस हो जाती थी, बहुत ज्यादा उसके अंदर ईर्ष्या जागृत हो जाती थी और वो हमेशा ये कहती थी कि भाई प्राउड प्राउड। अब उनको प्राउड प्राउड का मतलब नहीं पता है कि english में क्या होता है, बट गुस्से में हम कह देते ना ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। सागर मिश्रा कह रहा है गुड इवनिंग गुड इवनिंग। अब मेरे को इतना गुस्सा आ रहा है, मैंने फॉर एग्जाम्पल बोला गुड आफ्टरनून गुड आफ्टरनून। अब नहीं पता कि गुड इवनिंग बोलना था, लेकिन मैंने गुड आफ्टरनून गुस्से में बोल दिया, लेकिन मुझे बोलना है, है ना, तो it is kind of this example. Sagar Mishra मैं ठीक हूँ मैम, टेंथ में english में हाँ 95, ओके चलिए आगे चलें। Over many days and months, बहुत ज़्यादा दिन वली ने बहुत ही ज़्यादा केयरफुली कॉन्वर्सेशन सुनी। अब यहाँ पर ना टू मार्क्स का क्वेश्चन से फोर मार्क्स का क्वेश्चन बनता है इन पैराग्राफ्स से, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनिएगा जो कीवर्ड्स मैं बता रही हूँ। अगर आपको पूरा चैप्टर को समझना है तो recorded video science and fun के नाइन्थ एंड टेंथ चैनल पर है, जिसमें मैं वर्ड टू वर्ड समझा रही हूँ। वर्ड मीनिंग ब्रैकेट में लिखे हुए हैं तो आपको स्लाइड्स मिल जाएंगी, एक बार रीड करेंगे, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। ओके, तो वली का अब यहाँ पर क्या कहेंगे, how Valli planned her bus journey. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में काफी बारी पूछा जाता है कि वली ने कैसे बस जर्नी को प्लान किया था। ओके, तो Valli listened carefully to the conversation between her and neighbors and people who regularly use the bus and also asked a few discrete question. Discrete questions means spe-, specific question, point to point question, और थोड़ा घुमा फिरा के सामने वाले को पता ना चले, लेकिन हाँ हमें पूरी नॉलेज मिल जाए। ओके, अब यहाँ पर क्या करेंगे, her and there. This way she picked up various small detail about the bus journey. तो कैसे प्लान करी थी? प्लान करने का पहला प्रोसीजर ये, यहाँ पर हम बोलेंगे जो टाउन था वो सिक्स माइल्स दूर था, और जो फेयर, फेयर मतलब होता है यहाँ पर किराया, एफ ए आई आर नहीं है, एफ ए आर ही है, ठीक है। दो जो फेयर था वो क्या था, थर्टी पैसा one way. मतलब पुरानी सी कहानी है कि बस जर्नी जो थी एक टाइम पे जाने के लिए थर्टी पैसा चाहिए, तो वापस आने के लिए थर्टी पैसा चाहिए, तो टोटल उसको कितने चाहिए, साठ पैसों की रिक्वायरमेंट थी, ठीक है। और मुश्किल से ही जो वली थी, मुश्किल से मतलब स्केर्सली, ठीक है, उसने कभी इतने पैसे देखे होंगे। ओके, और जो ट्रिप है वो वन वे में जाती है 45 मिनट्स, तो 45 मिनट्स में वो ट्रिप वापस आएगी। 15 मिनट्स यहाँ पर जो आ, बस है वो वेट करेगी। तो उसने पूरा कैलकुलेट कर लिया कि उसे कितना टाइम चाहिए आने और जाने में। शुभ, हम कैसे नंबर ला सकते हैं स्पैमिंग ना कर कर, ठीक है। जो कह रहा है कि 95 नंबर कैसे ला सकते हैं स्पैमिंग ना कर कर, इतना ज्यादा बकेती नहीं कर कर, जितना उधम तुम कमेंट सेक्शन में कर रहे हो, हाँ सबको मार पिटेगी। ऑनलाइन मार पता कैसे पिटती है, बताऊं बाद में बताऊंगी, सीक्रेट है मेरे पास, ठीक है। On reaching town if she stayed, अब वो यहाँ पर कहती है कि अगर वो टाउन कस्बे में पहुंच गई तो वो अपनी उसी बस की सीट पर बैठी रहेगी, ड्राइवर को या हम ये कह सकते हैं कंडक्टर को वो बाकी के थर्टी पैसा देगी और वापस उसी बस से अपने गांव वापस आ जाएगी। तो उसने यहाँ पर बोला कि अच्छा अगर मैं एक बजे की दोपहर की बस लेती हूँ तो 1:45 पर वो वहां पहुंचेगी और 1:45 के बाद वो रिकैलकुलेट कर रही है कि वो 2:45 तक घर वापस आ जाएगी। तो ऐसा उसने कैलकुलेट करा, रिकैलकुलेट करा, प्लान करा। ओके, आगे चलते हैं। तो वेल, एक स्प्रिंग डे था, आफ्टरनून, मतलब मौसम बहुत ही ज़्यादा प्यारा था। और उसके बाद उसने क्या सोचा कि भाई अब तो उसे, उसने सारे पैसे जोड़े और उसने सोचा कि भाई वो बस जर्नी करेगी जो उसके लिए बहुत ही बड़ा ड्रीम था। अब वो भागती भागती हाईवे के पास गई और छोटी सी बच्ची है आठ साल की, वो कह रही है stop the bus, stop the bus. और एक छोटा सा टाइनी हाँ एंड जो है वो कमांडिंगली मतलब ऑर्डर दे, देते हुए कर रहा है stop the bus, stop the bus, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर ऐसी चीज है, जो बस थी वो धीमे हो गई और, अ, मतलब डाउन टू क्रॉल, मतलब बहुत ही धीमे धीमे हो गई। और कंडक्टर ने अपने सर को निकाल कर कहा हरी अप, हरी देन, जल्दी करो, जल्दी करो, फिर बोलो जिसने बस पे जाना है उसे कहो फिर जल्दी आए, जल्दी आए। तो वली कह रही है चिल्लाकर कि मैं ही हूँ, मैं ही हूँ, I am the one who has to get on, मैं ही हूँ, मैं ही हूँ जिसे बस पे जाना है। देखिए अब वो कंडक्टर भी सोच रहे हैं यार आठ साल की लड़की अकेले थोड़ी जा सकती है। तो लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, वली खुद ही कह रही है भाई मैं जाऊंगी, मैं जाऊंगी। ओके, अब by now the bus had come to stop और उसके बाद कंडक्टर ने कहा अच्छा ओ रियली, अच्छा तो तुम जाओगी? उसने कहा yes I simply have to go to town. तो उसने कहा कि भाई मुझे टाउन में जाना है और ये रे मेरे पैसे, मतलब उसने थर्टी पैसा अपने हाथ में निकाल कर ऐसे दिए, these are my thirty पैसा, I have to go to the town. Okay, तो she showed some coin. अब उसने कुछ सिक्के निकाल कर दिखाए कि देखो मुझे जाना है। ओके, आगे चलते हैं। तो जो बस कंडक्टर था वो बस के अंदर था और वो ये देख रहा है कि बच्ची है और वो थर्टी पैसा को दे रही है यहाँ पर। तो उसने कहा ठीक है ठीक है, पहले बस के अंदर तो आ जाओ, है ना, but you must get into the bus. अब सेड द कंडक्टर। तो उसने थोड़ा, उसे लगा छोटी सी बच्ची है, फॉर एग्जाम्पल वीरू आ गया, ठीक है, वीरू को मैंने कहा वीरू हाथ दे, वीरू आ जा मेरी सिमरन आ जा, सिमरन है यहाँ पर कोई नहीं है ना, तो वीरू ही सिमरन बना दूंगी मैं, ठीक है, आ जा मेरी सिमरन आ जा। और वीरू कह रहा है नेवर माइंड, ठीक है, वो कह रहे हैं नेवर माइंड, जैसे पापा की परियां करती हैं, नहीं मैं नहीं जाऊंगी, ठीक है। उसने कहा नहीं मैं अपने आप चढ़ सकती हूँ, मैं अपने आप चढ़ सकता हूँ, ठीक है, ओके। तो थोड़ा सा लुक देते हुए उसके बाद जो कंडक्टर था वो काफ़ी जॉली सॉर्ट ऑफ कंडक्टर था, मतलब बहुत ही हंसमुख सा था, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा चेयरफुल रहने वाला। उसने कहा ओ please don't be angry at me, ठीक है, ओके मैडम प्लीज कम। अब यहाँ पर उसने क्या बोला, अब कंडक्टर तो वैसे ही भाई मजे लेने वाला था, वो ये आगे से ये बोल रहा है कि okay oh oh please ma'am, oh please don't be angry at me, ठीक है, ओके my fine madam. अब यहाँ पर वली को मैडम बोला गया है, दैट इज वाई अगर हम चैप्टर का टाइटल को देखेंगे madam ride the bus, so how eight year old girl Valli symbolised as madam, तो इसका आंसर यही होगा कि ये कंडक्टर ने बोला था। कंडक्टर ने क्या कहा था, ओ please don't be angry at me, नहीं नहीं मेरे पे गुस्सा मत करो, आ जाओ आ जाओ आप, ठीक है। उसके बाद ही said here have a seat right up in the front, everybody move aside please make for way for the madam. अब उसने आगे से कहा कि देखो सब हट जाओ और प्लीज रास्ता बना दो हमारी मैडम के लिए, ठीक है, बस में। अब it was a slack time. अब यहाँ पर एक फ्रेज है, आप ये बोल सकते हैं स्लैक टाइम का मतलब क्या होता है। स्लैक टाइम का मतलब होता है लेस क्राउडेड पीरियड, ठीक है, slack time of the day you can say less busy schedule when you have और you are going somewhere and less crowded area, so you can say slack time, दोपहर का समय। और ओनली सिक्स या सेवन पैसेंजर बस में बैठे थे, तो वो सारे बस में बैठकर वली को देख रहे हैं, यार ये आठ साल की लड़की अकेले आ रही है। तो Valli was overcome with shyness, तो वली को भी थोड़ी सी शर्म आ गई, ठीक है। याशी मेरी क्लास में है, मैंने कहा याशी, याशी कैसी हो, हाउ आर यू याशी, इतनी लेट आई हो, ओहो हो याशी पानी पी लो, थक गई होंगी, ऑनलाइन आने में कितना टाइम लगता है याशी।
शाइनेस मतलब होता है शर्माना, ठीक है। ओवरकम विद शाइनेस मतलब शर्म, शर्म से भर गए, ठीक है। तो याशी बहुत लेट आई है तो याशी को मैं थोड़ा सा पानी पिला देती हूँ, ठीक है। याशी लो, लो याशी पानी पियो, पानी पियो पियो, हाँ। तो अब याशी को शर्म आ गई, तो यहाँ पर मैं ये बोल सकती हूँ वैसे ही Valli overcome with the shyness. Okay, avoiding everyone eyes, तो वो जल्दी जाकर एम्प्टी सीट पर जाकर बैठ गई। अब मैं, अब उसके बाद कंडक्टर और मैं, याशी कह रही है गुड मैम, ओके। मैंने याशी को कहा Yashi madam can we start the class, why sir not ride the bus, ma'am why sir not ride the bus. Shubh कौन सा क्वेश्चन कौन से एंगल में पूछ रहा है मुझे समझ नहीं आ रही। सर अब बता ना, एक मिनट मेरी बात सुन, लड़की है वो तो लड़की को मैडम ही तो बोलेंगे ना, सर क्यों बोलेंगे, उनका जेंडर थोड़ी चेंज करना है, यहाँ पर सर कैसे आ सकता है। तो उसने आगे से कहा मैम मैंने भी गुड इवनिंग और how are you बोला, तो मुझे तो रिप्लाई या पैनिक को नहीं पूछा। अच्छा माफ कर दो सागर, माफ कर दो। सागर कह रहा है पानी नहीं पूछा। Yashi was making Maggi. Mithilesh पिट्टी हो जानी है तेरी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, उसने कहा, अब देखो शुभ मेरे से क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि यहाँ पर मैडम क्यों बोला, सर क्यों नहीं बोला। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखो कि अगर मैंने कहा वीरू होता, नहीं है, नहीं है वीरू, ठीक है, वीरू होता तो वीरू को मैंने कहा कि यहाँ पर वीरू होता वली की जगह तो यहाँ पर सर बोला जाता, लेकिन यहाँ पर कौन है, याशी है, तो याशी कौन है, फीमेल है, तो मैडम बोला, ठीक है। अनिमेश I am good, और मैं पाँच से छः वाली क्लास नहीं कर पा रही हूँ, तीन से चार करूंगी, ठीक है ना, तो दैट हाँ okay. Then below it whistled twice and the bus moved forward with a roar. फिर उसके बाद उसने सीटी बजाई और बस चल पड़ी। अब वली को ट्रिप करनी थी, बस राइड करनी थी, उसका फेवरेट था वो, वही उसके लिए आई थी, है ना। अब जैसी बली बस में बैठी तो वहाँ पर आउटसाइड वहाँ पर पेंट था, बहुत ही शाइनिंग पेंट था बस पर, मतलब बस बड़ी नई थी, ग्रीन स्ट्राइप्स भी थी उसमें, ठीक है। और साथ ही साथ हम अगर अंदर जाएं तो जो बार होते हैं, जो पकड़ने वाले होते हैं, वो सिल्वर कलर के थे, बहुत ज़्यादा चमक रहे थे। और इन फ्रंट एक विंडशील्ड थी, विंडशील्ड मतलब जो बस की आगे वाली, हम जैसे जहाँ ड्राइवर बैठता है तो जो शीशा होता है आगे, वो होती है विंडशील्ड, ठीक है। उसके ऊपर एक क्लॉक भी लगी हुई थी और जो सीट्स थी वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसमें हमारा दो से तीन नंबर का क्वेश्चन बनता है कि बस कैसी दिखती थी, ठीक है, क्वेश्चन क्या बनता है, ब-, बस कैसी दिखती थी, ठीक है, तो आप बोलोगे आउटसाइड पेंट, पेंट हुआ हुआ था, बहुत ही ज्यादा ग्लीमिंग, हाँ मतलब बहुत ही ज्यादा शाइनिंग यू कैन से। और जो बस अंदर, अ, अंदर जो बस का था हम ये कह सकते हैं, अ, सिल्वर बार्स थे। सेकेंडली जो विंडशील्ड के ऊपर बहुत ही प्यारी वॉच लगी हुई थी, सीट्स कंफर्टेबल थी। हर्ष बेटा जी सारे इंपॉर्टेंट हैं मेरे लिए, ठीक है बेटा, ऐसा कुछ नहीं है, वो फालतू नहीं है, वो इम्पोर्टेंट है। मैम वो बच्चे को मैडम क्यों बोलता था? क्योंकि वो एक, हाँ हाँ दिया, वो बच्ची को मैडम इसीलिए बोल रहा था क्योंकि एक आठ साल की लड़की अकेले बस में ट्रैवल कर रही थी और बहुत ही एटीट्यूड भी था उसके अंदर, मतलब कि she was like कि एटीट्यूड भी नहीं कह सकते कि हम सेल्फ कॉन्फिडेंट बोलेंगे अगर हमारे को एक पॉजिटिव वे में बोलना हो, तो she was taking the help, तो दैट इज वाई उसे मैडम बोला था। ठीक है हादिया, ओके। तो वली जो थी उसने बहुत ही सादा सारी चीजें बहुत ही क्विकली अपनी आँखों से देखी और उसके बाद वो बाहर देखने लग गई। लेकिन आधे तक ना एक कैनवास था, मतलब कपड़ा लगा हुआ था बस में, तो उसे उसका जो चेहरा था ना वो कैनवा तक ही पहुँच पा रहा था, तो she was not able to see the outside bus की आ, उसी के लिए तो उसने इतना सारा रिस्क लिया था, है ना। अब तो यहाँ पर हमने देखा कि वली ने बाहर जाकर देखा, ठीक है। वली ने क्या किया, वली ने आ, सीट पर खड़ी हो गई और बाहर देखने लग गई। तो she stood up and peered over the blind. अब वली कब जा रही थी, जब उसकी मॉम दोपहर को, एक पॉइंट रह गया यहाँ पर, जब उसकी मॉम दोपहर को सो जाती है, एक नैप ले लेती है, तो तब उन्होंने बोला कि तब गई थी वली, ठीक है। अब जब बस थी वो कैनल के जा रही थी किनारे पर, और जो रोड्स थी वो बहुत चिपटी रोड थी, बहुत ज़्यादा नैरो स्ट्रिक थी, पाम ट्रीज भी थे, ग्रासलैंड्स भी थी, डिस्टेंट माउंटेन्स भी थे, ब्लू स्काई भी था, और दूर दूर तक हम ये कह सकते हैं दूसरी साइड क्या था, green green as far as eyes could see. तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है कि वली को बाहर क्या दिख रहा था, ठीक है, वली को बाहर बस से क्या दिख रहा था, what was the sights, uh, Wali watched through her eyes when she was in bus, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, ओके, हाँ, तो ये क्वेश्चन बन सकता है, तो आप इसको कर लीजिएगा, ओके। तो अब यहाँ पर बोलेंगे कि बाहर उसने देखा कि जो रोड्स थी वो बहुत नैरो थी, एक साइड कैनल था और उससे दूर पाम ट्रीज थे, ग्रासलैंड थे, डिस्टेंट माउंटेन्स थे। डिस्टेंट माउंटेन्स का मतलब होता है लो हिल माउंटेन्स, ठीक है। एक से चार बजे, वेरी गुड हादिया। उसके बाद ब्लू स्काई था दूर दूर तक। दूसरी साइड बस में एक खाई थी, डीप डिच थी, ठीक है। और उसके बाद वहाँ पर दूर दूर तक हरे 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 क्या थे, फील्ड थे जहाँ तक वली देख पा रही थी। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। ओ it was so wonderful, उसने कहा ओहो ये कितना वंडरफुल है। सडनली she was startled, वो बहुत ज़्यादा हैरान हो गई और एकदम से किसी की आवाज़ आई। सबने कहा क्या? Listen child said you shouldn't stand like that, sit down. अब वली वॉज लाइक कि भाई उसे तो बहुत मजा आ रहा है, उसने बस राइड करी है, है ना, एंड उसने इतना बड़ा रिस्क क्यों लिया? क्योंकि उसे बाहर बस को देख, बस से देखना था, पूरा ट्रैवल हम ये कह सकते हैं एंजॉय करना था। बट एक वॉइस आई, क्या आई? लिसन चाइल्ड, बेटा सुनो, you shouldn't stand like this, मतलब कि तुम्हें ऐसे नहीं खड़ा होना चाहिए, बैठ जाओ। अब वली को आएगा गुस्सा। कैसे गुस्सा आएगा? वीरू आंसर दो इसका। वली को गुस्सा क्यों आ रहा है? हाँ, तो उसने बैठकर देखा कि भाई कौन बोल रहा है, तो वहां पर एक कौन थे, she was annoyed by his attention. वहां पर एक कौन थे, बूढ़े अंकल थे, ठीक है, एल्डरली मैन। तो यहाँ पर हमारा कीवर्ड हो गया एल्डरली मैन थे, और वो रियली में बच्चा समझ के कंसर्न थे कि वली गिर ना जाए। तो वली को और ज्यादा गुस्सा आ रहा था, she was so much annoyed and कि भाई इतना अटेंशन क्यों दे रहे हो तुम मुझ पर। ओके, तो यहाँ पर ये बात आगे इसमें आएगा there is nobody here who is child. अब वली भाई हमारी आठ साल की बच्ची है, लेकिन वो बहुत ही ज्यादा बैड लेडी तो बाद में आती वीरू, है ना, एल्डरली अंकल थे पहले। तो यहाँ पर हम ये कहेंगे कि वली वहां खड़ी थी और एकदम से वली ने कहा there is nobody here who is a child, कि यहाँ पर कोई भी नहीं है जो बच्चा है। I have paid my thirty पैसा, ठीक है। अब वो यहाँ पर कह रही है कि मैंने तो थर्टी पैसे आप दिए हैं, तो यहाँ पर कोई बच्चा नहीं है, मैं भी एक पैसेंजर हूँ जैसे आप हो। ओके, अब उसके बाद जो कंडक्टर बीच में आया और एकदम से बोला यस यस, वो बहुत ही ग्रोन अप लेडी है, ठीक है, बहुत ही ग्रोन अप मैडम है। Do you think a mere girl could pay her own fare and travel all city alone? तो उसने कहा कि हाँ हाँ वो एक मैडम है, ठीक है, आपको लगता है एक छोटी सी लड़की अपना किराया दे सकती है और अकेले शहर तक जा सकती है? तो आगे Valli shot an angry glance at the conductor and said I am not a madam, please remember that and you have not yet given my ticket. तो यहाँ पर वली का एटीट्यूड और थोड़ा सा हम ये कहेंगे कि पॉजिटिव भी बोल रखा है। फॉर एग्जाम्पल वली एकदम से गुस्से में देखती है और कहती है पहली बात तो यहाँ पर कोई मैडम है नहीं, दूसरी बात अभी तक आपने मुझे टिकट दी ही नहीं।
ओके, तो यहाँ पर हमने आगे देखा था कि जो कंडक्टर होता है वो फिर मिमिक कर रहा होता है, हम ये कह सकते हैं कि वली की, हम ये बोल सकते हैं नकल उतार रहा होता है, तो और वली भी हंसने लग जाती है, सब हंसने लग जाते हैं। फिर यहाँ पर वो कहती हैं कंडक्टर, जस्ट सिट बैक, कि आप बैठ जाओ और अपने आप को कंफर्टेबल फील कराओ। Why you, uh, why should you stand when you have paid for a seat? तो कंडक्टर आगे से बोलता है कि भाई तुम बैठ जाओ, तुमने तो अपना फेयर दे रखा है, तो तुम क्यों नहीं बैठ रही हो? तो वली आगे से कहती है क्योंकि मैं बैठना नहीं चाहती हूँ, ये मेरी आंसर है। और वली फिर खड़ी हो जाती है। लेकिन उसने कहा अगर तुम सीट पर खड़ी रहोगी तो तुम गिर सकती हो और अपने आप को हर्ट कर सकती हो, ठीक है, और इसलिए हम चाहते हैं कि तुम बैठ जाओ। आगे तो, हम्म, तो उसने आगे से बोला I am not a child I tell you, she said irritably, I am 8 year old और of course how stupid of me, 8 years my. तो वो कहती है कि देखो पहली बात तो मैंने तुम्हें कह दिया कि मैं बच्चे नहीं हूँ, और वो कहता है हाँ हाँ मैं तो भूल ही गया, ठीक है, ऐसा ऐसा, हाउ स्टूपिड, मैं कितना बेवकूफ़ हूँ। फिर उसके बाद जो बस थी वो रुक गई और नए पैसेंजर आ गए, तो वली को ऐसा लगा कि उसकी सीट चली ना जाए तो इसलिए वो बैठ गई। लेकिन उसके साथ एक एल्डरली वुमेन बैठी और वो क्या कर रही थी, बीटल मतलब सुपारी खा रही थी, ठीक है। और जो उसने इयररिंग्स पहन रखे थे वो बहुत ही ज़्यादा वली को अच्छे नहीं लगे, तो वली ये सोच रही थी कि इतने बेकार इयररिंग्स पहन रखे, मैंने तो पहन ही नहीं रखे, <laughs> ठीक है। तो और साथ ही साथ वो ये भी कह रही थी कि कभी भी जैसे वो सुपारी खा रही थी ना कि मुंह पर ही ना गिर जाया कर, उसे ऐसा फील हो रहा था। आगे Valli found that a woman absolutely such a big hole she had. अब एक बार ही रीड करो इसे, करो करो रीड करो। वीरू हंस रहा है। हम्म। तो वली ने देखा कि उसके ईयर लॉब्स बहुत बड़े, उसमें बहुत ज़्यादा बिग होल्स हैं और वो बीटल नट खा रही है, जैसे मैं फॉर एग्जाम्पल मैं सुपारी खा रही हूँ, ठीक है, और ऐसा से बोल रहे रजत, रजत क्या हाल है रजत, हाँ रजत, मैं कुछ खा नहीं रही हूँ, आई एम नॉट ईटिंग सुपारी, आई मैं नहीं खाती। हाँ वीरू ऐसा कर रहा मैं पीछे हो जाओ, ठीक है, ऐसा लग रहा है कि सुपारी गिर जाएगी, तो वैसे ही वली को डर लग रहा है, ठीक है। और वो कह रही है कैसे कोई आंटी से दोस्ती दोस्ती कर सकता है, ओए होए होए। हम्म। तो उसने कहा, उस आंटी ने कहा तुम बेटा अकेली घूम रही हो, तो वो कहती है हाँ हाँ मैं अकेली हूँ, ठीक है। और बहुत ही रूडली आंसर दिखा दिया होगा। और वली कह रही है मेरे पास टिकट भी है, आंटी अपनी सुपारी में मस्त है, ठीक है। और यहाँ पर ऐसा सीन चल रहा है। इसके बाद ओ why don't you mind your own business, But she laughed all the same and the conductor laughed too. कहीं वो दया बहन तो नहीं थी? नहीं नहीं नहीं, दया बहन सुपारी खाती है। हाँ, वैसे मैंने देखा नहीं वो, लेकिन मुझे इतना तो पता है कि वो सुपारी नहीं खाती है। अब जो ओल्ड वुमेन थी वो अपनी बातें करते रहे, कुछ ना कुछ बोलती रही, ठीक है, और ऐसे बोलती रही, फिर तुमको पता है कि तुमने कहाँ जाना है, कौन सी गली है वीरू तुम्हारी, हाँ हाँ कौन सी गली है, कौन से घर पर जाना है तुमको बताओ, वे पीछे पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ, हाँ ऐसा। तो वो बोलती गई बोलती गई और वली जो थी वो बहुत ज़्यादा परेशान थी कि भाई बस कर, बस कर आंटी बस कर। तो उस वली ने आगे से बोल ही दिया कि भाई तुम्हारे को मेरी परवाह करने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपनी परवाह खुद कर लूँगी। और विंडो के साइड देख रही है और दूर दूर से नज़ारे कर रही है बस। और उसके बाद तो पहली जो जर्नी थी उसकी बहुत ही ज़्यादा, वो सोच रही है कि यार इस जर्नी के लिए मैंने कितना दर्द उठाया, मैंने कितनी ज़्यादा सेविंग करी, रास्ते में कोई स-, अ, सिक्का आता था उसको मैं रख लेती थी, ठीक है, टॉफ़ी टॉयज, यहाँ तक मैंने उस सबके पैसे बचाए। वली सोच रही है और वो आंटी जो है वो कंसर्न्ड है। वली ऐसे देखकर गुस्से में ऐसे देख रही है, यार मैंने इतना सब कुछ बलून्स तक नहीं खरीदे, ठीक है। साउंड ऑफ हो गई, किसने बोला भाई, ठीक है। अब यहाँ तक हमने पढ़ लिया। उसके बाद ये था after she had money save, उसके बाद उसको ये लग रहा था जैसे, हाँ हाँ, उसके बाद क्या हुआ था कि वो सोच रही थी कि उसको कितनी प्रॉब्लम थी घर से निकलने के लिए, उसने कैसे प्लानिंग करी, लेकिन उसने सारी चीज़ें इतनी मैनेज करी डिफ़िकल्टी से, और ये सुपारी वाली आंटी दुखी कर रही है, तो उसको पेन हो रहा था उस समय, है दिल का दर्द, ठीक है। और हर दिन लंच के बाद उसकी मॉम जो थी वो नैप लेती थी। तो वली क्या करती थी, वो तीन घंटे जो होते थे छोटी सी जर्नी मतलब कि गांव में घूम आती थी। और इस बारी उसने ये सोचा था क्या कि वो एक ट्रिप करेगी, बस ट्रिप करेगी। ओके, तो यहाँ पर ये चीज़ें हैं। उसके बाद जो बस थी अब वो, अ, लैंडस्केप से कट होके मतलब कि नैरोस्टिक रोड से जाते जाते, उसके बाद वे साइड शॉप से निकलते साइड में दुकानें, उसके बाद दूसरे व्हीकल को हम ये कह सकते हैं पीछे छोड़ते हुए, और जो पेडेस्ट्रियंस थे जो चल रहे थे वो फुटपाथ पर चल रहे थे, ये सारा सीन उसको दिख रहा था। But somehow it pass smoothly, लेकिन जैसे कैसे वो आराम से चली गई बिना ऑब्स्टेकल को, अ, मतलब हर ऑब्स्टेकल को पार करते हुए बस। और उसके बाद जो बस थी वो रुक गई, अब मतलब जो बस थी वो वहाँ पहुँच गई और वहीं पे खड़ी हो गई, और simply stood there helpless for a moment by the side of the road before rushing to the other children, other direction, sorry.
उसके बाद suddenly Valli clapped her hand. तो ये सारा सीन चल रहा था, अचानक से वली बहुत ज़्यादा खुश हो गई, उसने ऐसे ऐसे क्लैपिंग करने लग गई। आगे एक यंग काउ थी, ठीक है, काउ थी और वो बहुत ज़्यादा फास्ट चल रही थी और मिडल ऑफ द रोड चल रही थी। तो जो ड्राइवर था वो पी पी कर रहा था और जो हम ये कह सकते हैं कि एक जो एनिमल होता है वो ज़्यादा एनजाइटी फील कर लेता है, है ना, और इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो काउ थी वो भी बहुत ही ज़्यादा तेज भाग रही थी, उसे भी वे नहीं मिल रहा था। Okay, is this the right way to talk to the lady? No बेटा, but she was not doing correct thing. तो आप चैप्टर के लिए ही रहिए, है ना। यहाँ पर अगर मॉरल बेस्ड क्वेश्चन आता है तो आप अपने व्यूज लिख सकते हैं। उसके बाद जो बस थी वो धीमे धीमे और चली गई और आगे बढ़ी और, और हॉर्न मार रही थी, लेकिन जो एनिमल था मतलब कि वो बहुत ज़्यादा तेज़ भागने लग गया और वो भी बस के आगे, मतलब इन स्पाइट ऑफ कि वो दूसरे डायरेक्शन में जाए, वो दूसरे डायरेक्शन में आगे। फिर हमने देखा था कि समहाउ ये बहुत ज़्यादा फनी लग रहा था, वली हंसी जा रही थी, हंसी जा रही थी, और तो बीच में कंडक्टर आ गया, उसने कहा कि हे लेडी अभी के लिए हंसी इतनी काफ़ी है, ठीक है, और कल के लिए भी सेव कर लो थोड़ी सी, हंसी जा रही हो, हंसी जा रही हो। फिर उसके बाद क्या हुआ था कि रेल क्रॉसिंग में फिर ट्रेन, रेल क्रॉसिंग मतलब कि हम कहते हैं ना फाटक आ गया, तो रेल क्रॉसिंग में रेल थोड़ी सी डिस्टेंस से पार हुई तो पूरी जो बस थी वो शेक कर रही थी। तो ये सीन आप बोल सकते हैं टू टू थ्री मार्क्स में आपको शॉर्ट में, जैसे मैं स्टोरी बता रही हूँ ना वैसे आपको स्टोरी को याद रखना। हम्म, मुश्किल है बेटा Tejendra Singh. Ma'am why was Valli wanted to sit on the bus? क्योंकि इसका ड्रीम था। Okay, she want to have the bus journey. तो ये सारी जो शॉर्ट में बता रही हूँ उसी को करना है। तो अब हमने क्या कहा कि जो बस थी वो पास हुई, ठीक है, रेल स्टेशन से, तो उसके बाद जैसे ही ट्रेवल कर रही थी बस, तो यहाँ पर हमने कहा कि जैसे ट्रेन जाती है तो हर चीज़ हर चीज़ जो होती है वो शेक करने लग जाती है, है ना, वाइब्रेट करने लग जाती है। तो यहाँ पर यही चीज़ें बोली गई हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, रोड जो थी वो कर कराकर टाउन के बीच में मार्केट में पहुंच रही थी और वहां पे मार्केट में मार्केट में क्या क्या था, ब्राइट लुकिंग शॉप्स थी, डिस्प्ले ऑफ क्लोथ्स थे, ठीक है, bright looking shop, display of clothes और अदर मर्केंडाइज मतलब गुड्स या प्रोडक्ट्स थे, और बहुत ज़्यादा क्राउड था। वीरू जी जब वो लाइव सेशन यूट्यूब पे आएगा ना उसमें सारे एमसीक्यूज होंगे, ठीक है। अब जो बस थी वो वेंट ऑन और उसके बाद ये चौथी बारी रिपीट हो गया। आगे चलते हैं। अब struck dumb with wonder Valli gaped at everything. अब जो एकदम से ना वली चौकन्ना हो गई और हैरान हो गई, she was startled, okay, she was surprised, she was astonished, अरे ये क्या हो गया, मतलब शी वो वही तो देखने आई थी ना पूरी मार्केट को।
अब जो बस थी वो रुक गई, सारे पैसेंजर्स निकल गए। तो उसने कंडक्टर ने कहा कि क्या हुआ लेडी, आपने नहीं जाना है बस से बाहर? तो उसने कहा कि ये लो मेरे थर्टी पैसा और मुझे वापस जाना है, ठीक है। तो अब उसको लगा कि भाई, और वली ने आगे से ये भी कह दिया नहीं, वली ने कहा मैंने नहीं जाना। तो उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, तो कंडक्टर कहता क्या मसला हो गया, सब कुछ ठीक तो है ना? तो वली ने कहा जस्ट मैं बस राइड करने आई थी। तो उसने कहा कि अब तुम इतनी दूर तक आ ही गई हो तो एक बारी मार्केट में जाकर घूम फिर आओ। तो उसने कहा नहीं नहीं मैं अकेले वो तो नहीं। तो Valli she was aware that she was doing wrong but she was doing. अब कहते हैं ना कि प्यार, वही बात हो गई ना कि प्यार में दुख है लेकिन प्यार करेंगे ज़रूर, वही बात है, ठीक है। Don't you want to have a look. अब उसने कहा कि अब तुम आ ही गई हो तो तुम्हें सीन्स वगैरह नहीं देखने हैं, ये मार्केट के साइट्स को नहीं देखना है। तो ग्रेटली वो बहुत ज़्यादा अम्यूज हो गई, ग्रेटली, uh, अब यहाँ पर लिख रखा है greatly amuse by the girl way of speaking, उसने मना कर दिया था। तो उसने कहा कि तुम बस में आने के लिए तो अकेले आने के लिए तो डरी नहीं थी, तो ये सारी चीज़ें वो बात हो रही थी। तो उसने कहा कि कंडक्टर ने देखो इसमें भी डरने वाली बात नहीं है, चलो तुम्हारे को नहीं जाना तो सामने स्टॉल है तो वहाँ से कुछ पीने का ही ले आओ। तो वली ने कहा ओ नो मैं नहीं कर सकती हूँ ऐसा क्योंकि मेरे पास पैसे भी नहीं हैं। तो उसने कहा ठीक है मेरी तरफ से ट्रीट ले लो, मेरी तरफ से पार्टी ले लो, मैं तुम्हारे लिए कोल्ड ड्रिंक ले आता हूँ। लेकिन वली जो होती है वो मना कर देती है कि नहीं और प्लीज़ प्लीज़ मत लेकर आना, और बहुत ही फर्मली बोलती है। तो वो भी कंडक्टर भी हो जाता है, है ना, यहाँ तक हो गया। तो उसके बाद वो कह रहा है कि तुम्हारी मम्मा तुम्हारे लिए नहीं देख रही होंगी जब वो टिकट दे रहा है। तो वो कहती नहीं नहीं मेरी मॉम नहीं देख रही होंगी, मेरे पीछे मेरे को कोई ढूंढ नहीं रहा होगा। तो ये सारी, तो वली बोर नहीं हुई जब वो दोबारा जब वापस आ रही थी बस टाउन से विलेज की ओर, वो बिल्कुल भी बोर नहीं हो रही थी, उसे फिर भी बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट की तरह वो सीन्स को देख रही थी, उसे और भी अच्छा लग रहा था। लेकिन अचानक से क्या हुआ, जो काउ थी जो बहुत ही ज़्यादा देख के वली क्लैप कर रही थी, she was very much startled by that. लेकिन अब जो वली थी वो दो मिनट के लिए चुप हो गई। क्यों? क्योंकि जो काउ थी वो रोड के किनारे मरी हुई थी। अब जो वली थी उसने कंडक्टर से पूछा क्या ये सेम काउ नहीं है, क्या ये सेम काउ नहीं है जो अभी आ, मतलब कि चल रही थी? आ, तो कंडक्टर ने सर हिलाया, she not. Assignment बेटा मानसी करा दूंगी, है ना, लास्ट मोमेंट पे तुम्हारे को ये सारी चीजें करनी है। पूरी पूरे साल क्या कर रहे थे आप? हाँ, लास्ट मोमेंट पे english में हवा बना लेते हो।
नहीं, tell me. I said you 10th class है, चैप्टर को रीड करने पे फोकस करिए। ग्रामर के लिए वर्कशीट्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, don't worry about this, है ना। चैप्टर को रीडिंग के लिए मैंने बार-बार कहा है, अगर चैप्टर रीड कर लोगे that is self sufficient, ठीक है। It is a language subject, don't consider as subject. इसे सब्जेक्ट की तरह मत मानिए, रट्टा नहीं मारना है हमको यहाँ पर। जैसे आप हिंदी बोलते हो वैसे english बोलते हो, उसमें क्या दिक्कत है। जस्ट आपको कीवर्ड्स याद रहने चाहिए, चैप्टर का स्टोरी याद रहनी चाहिए, उन वर्ड्स को, कीवर्ड्स को जाकर आपको आंसर लिखना है, बस सिंपल। जो सिंपल चीज है उसे कॉम्प्लेक्स क्यों बनाना है, है ना। तो उसके बाद जो कंडक्टर है उसने नोटेड किया। उसके बाद यहाँ पर कहा कि what has been a lovable beautiful creature just a little while ago. अब उसने कहा कितनी सु-, उसके बाद तो मानसी, अब हमने यहाँ पर प्लीज पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, असाइनमेंट असाइनमेंट बोल के ना आप खुद पढ़ रही हैं ना मुझे पढ़ाने दे रही हैं। अब उसके बाद उसने कहा कि यार ये कितनी लवेबल ब्यूटीफुल क्रिएचर थी, ठीक है, जो भगवान ने बनाई थी, कितना चार्म था, कितना अट्रैक्टिवनेस थी, अब वो कितनी हॉरिबल लग रही है, अब कितनी फ्राइटनेस, फ्राइटनिंग लग रही है, उसकी जो लेग्स हैं वो स्प्रेड हैं और वो लाइफलेस आईज, अ, की तरह, मतलब दुनिया, क्योंकि आंखों में जान तो है नहीं, और वो पूरी दुनिया को देख रही है और जिसमें जान नहीं है, बेजान है वो, और सारा खून खून है। आगे चलते हैं, जो बस है वो मूव्ड ऑन। हाँ, तो अब क्यों याद आ रहा है ma'am? This time comprehension will be difficult compare to other classes. Pulkit, no, everything is simple if you consider everything is simple. हर चीज को कॉम्प्लेक्स क्यों बनाना है, डिफिकल्ट क्यों बनाना है, जब आप चैप्टर रीड कर सकते हैं। चैप्टर रीड करिए, राइटिंग, रीडिंग, ग्रामर में आपको वर्कशीट्स चाहिए वो मैं ले आऊंगी, है ना। लेकिन लिटरेचर में, पोम में आपको मैं क्वेश्चन दे दूंगी, 5 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप रीड ही करोगे तो रीड कर लीजिए, वो एक सेकेंडरी पार्ट है। लेकिन प्राइमरी पार्ट ये है कि आपको चैप्टर थॉरली 3 से 4 बारी पढ़ के जाओ। जब आप पढ़ के जाओगे, रीड करके जाओगे, आपको वर्ड ही अपने दिमाग में आ जाते हैं, तो रट्टा नहीं लगता है मेरे हिसाब से। ओके, अब उसके बाद जो बस थी वो चलती रही, ठीक है, लेकिन जो काउ थी उसकी हॉन्टेड मेमोरी दिमाग में वली की रही और वली चुप करके अपनी सीट की पे चिपक कर ही एक तरह से बैठ गई। और वो कंडक्टर, और उसने कहा बाहर देखा और उसने कुछ नहीं सोचा, बस एक मेमोरी को सोच रही थी। और उसके बाद she turned to the conductor and said, well sir, I hope to see you again, I hope to see you again. जैसे ही बस जो थी वो आ गई थी, अपने टाउन से उसके विलेज में आ गई थी। तो उसने कहा वेल कंडक्टर जी, हम आपसे फिर मिलेंगे। तो उसने कहा ओके मैडम, और स्माइल किया उसने और उसने कहा कि जब भी तुम्हारे को आना हो बस राइड करने तो ज़रूर आइएगा, लेकिन हाँ अपना बस फेयर लाना मत भूलिएगा। और वली जो थी वो हंस कर बस से उतर गई और सीधा घर की ओर चली गई। जब वो घर की ओर गई तो उसने देखा उसकी मॉम जागी हुई है और एक आंटी हैं जो एक तरह का चैटर बॉक्स है, बोलती बहुत ज़्यादा है, कभी मुंह नहीं बंद करती हैं। तो वो वहाँ पर बहुत ही आराम से वली से पूछी कि तुम कहाँ थी, और इतना कैजुअली उन्होंने पूछा था कि वली को पता था कि उसका आंसर देना इम्पोर्टेंट नहीं है। और वली चुप करके अपनी मॉम की कन्वर्सेशन और आंटी की सुनते सुनते चली गई। तो उसकी मॉम ने भी आंटी से कोई बात हो रही होगी तो उसकी मम्मी ने कहा कि हाँ मैं बहन जी तुझसे सही कहते हो, सही कह रहे हो, हमें क्या पता दुनिया में कहा क्या चल रहा है, हमें क्या ही पता कि क्या क्या इस दुनिया में हो रहा है, ठीक है, हम किसी को पूरा पूरी तरह तो समझ नहीं पाते हैं। ये सारी चीज़ें उसने बोलना शुरू कर दिया था। तो वली बीच में बोल पड़ी हाँ हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो। तो उसने उसकी आंटी ने, वली की मम्मी ने कहा क्या तू क्या बोली? तो उसकी आंटी कहती देखो, वली कहती नहीं नहीं देखो मैं तो ना बस राजी हो रही थी जो तुम कह रहे थे, हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो, हमें नहीं पता होता कि दुनिया में क्या चल रहा है, कई चीज़ें हमारी नॉलेज के बिना भी हो रही होती हैं, क्योंकि वली तो अपने आप को कंपेयर कर रही है कि भाई मैं तो बस राइड करके आ गई, मम्मा तुम्हें तो पता ही नहीं चला है ना। तो वो उसने कहा आंटी ने देखो सही छोटी सी लड़की है नहीं, चिट ऑफ अ गर्ल, और कितनी ज़्यादा बातें करती है, कितनी ज़्यादा नाक घुसेड़ने की आदत है, she pokes हर नोज, मतलब हर चीज़ में इंटरप्ट करना, ठीक है। तो ये conversation just as though they were a grown lady, जैसे लग रहा है जैसे कि वो एक बड़ी आंटी हो गई है, हर चीज़ में बोलना। तो वली स्माइल करने लग गई और she didn't want to, और वो चाहती भी नहीं थी कि वो जो कहना चाह रही है कि उसके पेरेंट, उसकी जो आंटी है मम्मी, वो समझे उस बात को, but there wasn't much chance of that. और उस पता भी था कि कोई चांस भी नहीं है कि उनकी मम्मी और आंटी को पता भी चले कि वो बस राइड कर कर आई है। तो दिस वॉज ऑल अबाउट। और क्वेश्चन आंसर्स मैं करा चुकी थी मैम, आप ग्रामर कब करा रही हो? देखिए ग्रामर में एक चीज़ सुनिए, टेंसेस की वीडियो जो है वो अपलोडेड है। नरेशन मतलब कि जिसे आप रिपोर्टेड स्पीच, इनडायरेक्ट स्पीच या आप ये कह सकते हो कमांड रिक्वेस्ट वाले, वो इसकी वीडियो अपलोडेड है, ठीक है। ये रिकॉर्डेड फॉर्म में पड़ा है। मॉडल्स जो हैं वो लाइव के फॉर्म में पड़ा है आपके लिए चैनल पर, ठीक है। इस कोर्स में कब कराऊंगी? जब सारी पोम्स करा लूंगी, पहली बुक हम कंप्लीट कर लेंगे, फर्स्ट फ्लाइट को कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद ही मैं ग्रामर कराऊंगी।
हाँ, पीपीटी और ऑनलाइन नोट से पढ़ लो, पढ़ लो बेटा, बिकॉज हर सेम ही है, ठीक है, उसमें बस वर्ड मीनिंग मैंने एडिशन कर रखा है, तो एनसीईआरटी ना, बोरिंग कुछ नहीं होता है, आप बोरिंग बना देते हो एक चीज़ को। तो वली कौन थी? अ, वली शॉर्ट नेम है वली अमई का, एक आठ साल की लड़की थी, बहुत ज़्यादा क्यूरियस। वन मार्क का क्वेश्चन बन गया, ठीक है। Why did Valli kept standing in front of the doorway? ये स्लाइड आपके पास नहीं है तो मिल जाएगी। तो वली हम, अ, फ्रंट डोर खड़ी रहती थी और क्योंकि कोई प्लेमेट्स नहीं थे उसकी एज के, तो she use to keep on watching the street outside her house. तो यहाँ why her, why her didn't know about his journey? Because her mother didn't take nap. Aditya question, why her क्या बोला, हर तो objective case, why she didn't, she आएगा ना, why she didn't know about his, his journey, her journey. His किसके लिए होता है? लड़के के लिए। हर किसके लिए होता है? लड़की के लिए। पोजेसिव केस बोल रहे हो, बिकॉज मेरे को आदित्य क्वेश्चन समझ नहीं आया। Ma'am this chapter is so enjoying, बहुत मजा आता है पढ़ाते हुए। हाँ Aditya please ask again what you want ask. बाकी हम्म, हाँ जी, किसी को कोई डाउट है? What was the most fascinating thing that Valli saw on the street? Fascinating thing क्या थी? Bus traveled between her village and nearest town, passed through her street each hour, once going to the town and once coming. ये सारे क्वेश्चन जो आप देखोगे ना, मैंने पहले ही चैप्टर रीडिंग के टाइम ही समझा दिए थे, ठीक है। आप रीड कर लीजिएगा बिकॉज टाइम अप भी हो रहा है। Okay, how did Valli gathered all information about the bus? तो वली ने, और उ-, अ, इसके बाद हम ये भी कह सकते हैं कि वली के अंदर टाइनी विश कैसे ट्रांसफॉर्म हो गई स्ट्रॉन्ग डिजायर, या वली ने कैसे इंफॉर्मेशन को गेन किया, ठीक है। वली की टाइनी विश कैसे ट्रांसफॉर्म हुई थी डिजायर में, सबसे पहले उसने इंफॉर्मेशन गेन करी थी, फिर उसके बाद उसने प्लानिंग करी थी, मतलब कि उसने फंड अरेंज किया था, दैट वाज सिक्सटी पैसा, है ना। उसके बाद हम ये कह सकते हैं उसने सारे जो पेपरमेंट्स, टॉफिस उन सबको नहीं खाया पिया था। तो ये सारी चीज़ें आपको लिखनी है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको पूछनी है। अब वली ने बहुत केयरफुली डिस्क्रीट क्वेश्चन पूछे थे और उसके बाद हम ये भी कह सकते हैं इससे उसने सारी इन्फॉर्मेशन गेन करी। Why her mother don't know about her journey? She was sleeping at that time. One to four उसकी मॉम सोती थी ना, तभी तो वो गई थी। अनिमेश, अनिमेश तुम ओल्ड स्टूडेंट हो क्या मेरे?
नाम जाना पहचाना लग रहा है। How did Valli feel on seeing the dead cow on the, on the road? Rajat कह रहा है she was struck dumb, you can say she was speechless, she was, हम ये वर्ड्स लिख सकते हैं, she was in a depth regret. Okay, तो ये सारी चीज़ें आप बोल सकते हो, ये सारी चीज़ें बोल सकते हो। बाकी दिव्यांशु मैम मिजबिल दी ऑटर का सेकंड पार्ट क्यों नहीं पढ़ाया? पढ़ा दिया है बेटा मंडे को 3 से 4 बजे। दिव्यांशु पाठक आप मंडे की क्लास देखिए, आपको पता ही है कि 5 से 6 वाली जो क्लास है वो 3 से 4 हो गई थी मंडे से, ठीक है। तो पार्ट 2 मिजबिल दी ऑटर का पढ़ा दिया है, आप एक बार ही देख सकते हैं ऐप पर recorded. Ma'am but that day she was not sleeping, she was sleeping Aditya. When she came back she saw her mother was awaked, ठीक है। मैम चैप्टर वैसे पढ़ लिया है, क्रैश कोर्स में जितना भी सब है सभी वीडियो देख ली, बट नो कॉन्फिडेंस। हर्ष जी अगर आप कॉन्फिडेंस लाना ही नहीं चाहते तो हम क्या ही करें। हाँ, how can we help you? If you don't want to believe on yourself then have believe on other person. अगर खुद पर भरोसा नहीं होता है ना कहीं बारी, तो सामने वाले पे भरोसा कर लिया करिए जो आपके लिए मेहनत करते हैं, तो कॉन्फिडेंस आ ही जाएगा। अब नेगेटिविटी आप लाना चाहोगे तो बहुत ज़्यादा होगी, अगर पॉजिटिविटी लाना चाहते हो तो बहुत ज़्यादा ला सकते हो। She talked with her aunt that day. She was awake when she came back and her auntie was there at the house. ये बोलोगे, ठीक है। Bhagirath, hi Bhagirath. Ma'am, she also sacrificed her desire about toys peppermint. Very good Mithilesh, वो आप ये सारी चीजें लिखोगे। Where was the town located? Town कहाँ था? What was the fare to travel there by bus? ये सारे क्वेश्चन मैं रिकॉर्डेड में भी आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। The town was located 6 miles from Valli's village और जो फेयर था वो था 30 पैसा वन वे में, ठीक है। ये सारी चीजें आप बोल सकते हैं, ओके। तो ये सारे क्वेश्चन फिनिश हो गए। ये 5 क्वेश्चन मैंने आपको रिकॉर्डेड में भी कराए थे, लाइव में भी कराए हैं, और लाइव में मैंने मैं थोड़ा सा आपको कीवर्ड्स पे ज़्यादा ध्यान दिया है कि ये कीवर्ड्स को आपको बहुत ध्यान से देखना है, तब भी 54 मिनट्स हो ही गए। मैम सारा आंसर लिखता हूँ पर ग्रामर में सारे मार्क्स काट देते हैं। यार ग्रामर को ना एक तरह से आपको तभी आएगी जब हम प्रैक्टिस करेंगे। अब ग्रामर की क्लास लाइव आने दीजिए तो आपको और कॉन्फिडेंस आ जाएगा अपने पे, डोंट वरी। खुद पर भरोसा क्यों नहीं है यार?
देखो, बहुत ही क्लियर बात कहती हूँ, अगर आपको एक टीचर पे भरोसा है जो ऑनलाइन है, ठीक है हर्ष, एक टीचर पर इतना भरोसा है जो ऑनलाइन आपको पढ़ा रहा है, लेकिन आप जो पढ़ रहे हो आपको खुद पर ही भरोसा नहीं है, ये कैसी बात हो गई है ना। Please believe on yourself now. अगर आप अपने पे भरोसा नहीं करोगे तो how you can expect that anyone should believe on you. कोई आप पे भरोसा क्यों करेगा जब आप खुद को इज्जत नहीं देते हो, है ना। First of all you should respect yourself, तभी आपको रिस्पेक्ट मिलेगी। अगर आप ही अपने आप को हमेशा डाउट में रखोगे तो सामने वाले को कभी आप पर यकीन होगा ही नहीं ना, तो सामने वाला आपको हमेशा नीचा ही दिखाएगा, है ना। तो हमेशा हमेशा अपने पर भरोसा मत खो, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, हम, हमें अपने पे भरोसा है because we are doing hard work. How to learn word meaning? You don't have to learn word meaning, you just have to read the meaning. जब आप उस वर्ड्स को डेली यूज में प्रैक्टिस में ले आते हो तो आपको वर्ड लर्न नहीं करना पड़ता। हिंदी में कुछ याद करते हो अनिमेश? नहीं करते हो ना। मैंने कहा कैसे हो अनिमेश, कैसे हो, कैसे का मतलब क्या है, हो का मतलब क्या है, आपको याद करना होता है नहीं। तो वैसे english के वर्ड्स अगर आप डेली स्पोकन में हम ये कहें कि प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आ जाएंगे। And analytical paragraph heading is important नहीं, एनालिटिकल पैराग्राफ में heading is not important. How to deal with the loneliness, ओहो मिथिलेश 10th में हो, लोनलीनेस आ गई आपको, हाँ। <laughs> How to deal with the loneliness, अकेलेपन से कैसे डील करें, अपने आप को बिजी रखकर। बिजी कैसे रखेंगे? Do whatever you like, you want to go to skating जाइए, स्विमिंग करनी है करिए, बातें करनी है दोस्तों से करिए, कोई बात करने के लिए नहीं है शीशे में देखकर खुद को ही बोलिए मैं बहुत स्मार्ट हूँ। आधा घंटा अपने आप को ही निहार लो, लोनलीनेस खत्म हो जानी है। और अगर ज़्यादा ही लोनलीनेस आ रही है ना तो रो लो, रो लो अकेले में और शीशे के आगे खड़े हो जाओ, बड़ी सुंदर शक्ल आती है यार, बहुत प्यारे लगते हैं। <laughs> I am not thinking wrong Harsh, I am just saying अपने पर भरोसा रखो। हम पे रखते हो that cool, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अगर आप हम पे भरोसा कर सकते हैं तो अपने आप पर भी करिए, है ना। आप बहुत इंपॉर्टेंट हो, you are unique. हम हर्ष थोड़ी बन सकते हैं और आप हम नहीं बन सकते, है ना। तो just believe on yourself. Ma'am math से थोड़ा डर लग रहा है, आ, उशांक सर सारे दूर कर देंगे डर।
वीरू हंस रहा है, पिटाई कर दूंगी वीरू। चलिए जी, thank you so much everyone for coming in my class, और बहुत अच्छा लगा। जो लोनलीनेस हो रही है रो लो, ठीक है, शीशे में अपनी शक्ल देख लो, बड़े प्यारे लगोगे, बड़े स्मार्ट लगोगे, ठीक है। और अपने पे भरोसा मत खोइए, ज-, जिस दिन आपने अपने आप पर डाउट किया तो दुनिया आप पर कभी यकीन नहीं करेगी, ये मान कर चलिएगा। Okay, just believe on yourself and do hard work. अगर आप हार्ड वर्क करते हैं तो आप कभी फेलियर नहीं होगा, और अगर हार्ड वर्क के बाद भी फेलियर हो रहा है तो अपने थोड़े एक्शंस को देखिए, मे बी आप शायद थोड़े रॉन्ग डायरेक्शन में हो, लेकिन मेहनत करने वाला कभी नहीं हारता, ये याद रखिए। और अपने पर।